यह है इंडिया की best revision series, mind map series. अगर आपने functions पूरा पढ़ लिया है, बहुत जल्दी से उसको रिवाइज करना चाहते हो तो यह है आपका ब्रह्मास्त्र। और शुरू करते हैं, देखते हैं क्या है आज हमारे पिटारे में। आज बच्चों हम लोग पूरा का पूरा functions रिवाइज करने वाले हैं क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का, और साथ में 16 बीकेजीज देने वाला हूं, बाबा के ज्ञान देने वाला हूं। इसको करा डाला तो लाइव झिंगा लाला। तो भैया देखिए, सबसे पहली चीज ये है कि देखिए किस टाइप का सवाल पूछा जा सकता है। ऐसे आपको मैपिंग दी होंगी और पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सी मैपिंग फंक्शन है। तो देखिए भैया, इसके लिए बीकेजी वन आता है कि सबको एक ही तीर चलाना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि सबको चलाना है, एक को भी नहीं छोड़ना है और सबको एक ही तीर चलाना है। अगर फंक्शन ए से बी दिया हुआ है तो तीर ये ए वाले चलाते हैं, ये जो सेट ए के जो लेफ्ट वाले के जो एलिमेंट्स होते हैं तीर वो चलाते हैं। तो मैंने यही बोला भाई सबको एक ही तीर चलाना है। अगर भाई साहब एक मैं नारा दूं तो आज अपने मोहल्ले में इसके पोस्टर लगा देना कि only one by everyone, सबको चलाना है परंतु एक ही चलाना है। ये है भाई बीकेजी वन। तो देखो भैया हमने क्या बोला, हमने बोला इसमें कौन सी मैपिंग फंक्शन है। तो देखो भैया यहां वन ने एक तीर चलाया, वेरी गुड, टू ने एक तीर चलाया, लेकिन थ्री की तरफ से हमने धोखा पाया, क्योंकि भैया यहां पे वन टू और फोर ने तो बिल्कुल सही काम किया, सबने एक ही एक तीर चलाया, लेकिन थ्री का जो धोखा था उसने दो तीर चला दिए, तो ये बेटा फंक्शन नहीं है। यहां पे आओ, वन ने एक तीर चलाया, मैंने कहा वेरी गुड, टू ने एक तीर चलाया, मैंने कहा वेरी गुड, उसके साथ में थ्री ने एक तीर चलाया, वेरी गुड, लेकिन चार ने तो तीर ही नहीं चलाया, जबकि मैंने बोला था कि ए में सबको तीर चलाना है, सबको तीर चलाना है, तो ये भी बेटा फंक्शन नहीं है। उसके बाद में भाई जैसे तीसरे में आओगे, हमने ये पाया कि सर यहां पे वन ने तीर चलाया, टू ने तीर चलाया, थ्री ने चलाया, फोर ने चलाया, सबने तीर चलाया और एक ही एक तीर चलाया, यानी कि सर ये फंक्शन है, इसको हम फंक्शन बोल सकते हैं। बहुत अच्छे। अब आता है भैया देख लो क्वेश्चन का टाइप, ग्राफ भैया दिया होगा और आपको बताना होगा कि ये ग्राफ फंक्शन का है कि ये सिर्फ कोई एक रिलेशन है, मतलब एक जनरल कर्व है। रिलेशन का मतलब क्या होता है भाई? रिलेशन का मतलब रिलेशन का ग्राफ, मतलब सर ये कोई जनरल कर्व है, ये कोई जनरल कर्व है, ये कोई भी एक रैंडम कर्व है। तो आपको ये बताना होगा, ग्राफ दिया होगा और ये बताना होगा कि ये बताइए कि क्या वो ग्राफ किसी फंक्शन का है। तो देखिए भैया क्या होता है, आता है बीकेजी टू, बाबा का ज्ञान नंबर टू, कोई भी line parallel to Y axis बनाओ। अगर भाई साहब किसी भी लाइन, आपको पता है कि वाई एक्सिस के तो खूब सारे पैरेलल लाइंस हो सकते हैं, इनफाइनाइटली मैनी। अगर किसी एक लाइन ने भी, ठीक है ना भैया, एक से ज्यादा पॉइंट पे कट कर दिया तो वो फंक्शन नहीं है। अगर कोई भी आपने line parallel to Y axis बनाई है, उसने एक से ज्यादा पॉइंट पे कट किया तो वो ग्राफ फंक्शन का नहीं है। इस अंग्रेजी का हिंदी में अनुवाद यही है जो मैंने आपको है बताया। बहुत अच्छे। तो देखिए भैया इसको हम लोग क्या बोलते हैं, हम इसे देखो वर्टिकल लाइन टेस्ट भी बोलते हैं, जैसा कि आप ऊपर देख रहे हो। जैसे एग्जाम्पल दिखाऊं, ये एग्जाम्पल दिया, इसमें आपको बताना है क्या ये कर्व फंक्शन का है। तो हम क्या बोलेंगे सर, यहां देखिए अगर आप कोई भी लाइन बनाओगे, कोई भी लाइन बेटा बनाओगे parallel to Y axis, parallel to Y axis, तो देखो कोई भी लाइन जो आप बना रहे हो पैरेलल टू वाई एक्सिस, वो एक ही पॉइंट पे कट कर रही है। है सर? हाँ, वो देखो एक ही पॉइंट पे कट कर रही है। कोई भी लाइन अगर बना रहे हो आप पैरेलल टू वाई एक्सिस, तो देखो वो एक ही पॉइंट पे कट कर रही है, इसीलिए सर ये ग्राफ फंक्शन का है। ऐसे मत गिनना कि एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट, चार पॉइंट, पांच पॉइंट, और तुम कह दो सर इसने पांच पॉइंट पे कट किया है, तो ये ग्राफ फंक्शन का नहीं है। ऐसे टोटल नहीं काउंट करते हैं, बस एक लाइन को देखो, उसने पिंक वाले ग्राफ को एक ही पॉइंट पे कट किया है। यहां पे आप कोई भी लाइन बना लेना, वो सारी की सारी लाइंस एक ही पॉइंट पे कट कर रही हैं, तो ये ग्राफ फंक्शन का है। अब जैसे बेटा सर्कल के पास जाओगे, हमने कहा आइए बेटा लाइंस बनाते हैं, तो भैया यहां पे ध्यान से देखिए, इस लाइन ने देखो इसको भैया एक ही पॉइंट पे कट या टच किया, ये वाली लाइन बनाई, इसने भाई साहब धोखा दे दिया। अगर सर एक भी लाइन, अगर भाई कोई एक भी लाइन धोखा दे दे तो वो ग्राफ फंक्शन का नहीं है, क्योंकि भैया इस वाली लाइन की तो कोई गलती नहीं है, इसने कहा हमने तो एक ही पॉइंट पे टच किया, इसने कहा हाँ हाँ तो क्या हुआ, एक मछली पूरे तालाब को गंदा करती है, तो भाई साहब इसने पूरे तालाब को गंदा कर दिया। ये भाई साहब कहेंगे यार हमारी क्या गलती है, हमने तो कर्व को छुआ ही नहीं। हमने कहा तो क्या हुआ, तुम्हारे साथी ने दो पॉइंट पे कट कर दिया, यानी सर सर्कल फंक्शन नहीं होता है। एंड सर हाँ बेटा, तो देखो यहां पे बेटा मैं एक चीज लिख सकता हूं, ये जो मैंने पहला सवाल कराया था, तो मैं ये लिख सकता हूं कि sir every mapping, every mapping, जैसे पीछे बेटा तीन मैपिंग दी गई थी, every mapping is not a function. सही बात है ना यार, हर मैपिंग फंक्शन नहीं होती है, बट, बट एवरी फंक्शन होते sir, every function is a mapping. Her function क्या होता है, मैपिंग होता है। ये मेरे को लाइन वर्टिकल लाइन टेस्ट से पहले बतानी चाहिए थी, लेकिन भाई साहब भूल गया था लिखवाना, इसलिए अब लिखवा दे रहा हूं। तो भैया देखो मैपिंग का भौकाली अंग्रेजी में नाम क्या है? रिलेशन बोलते हैं भाई इनको, ठीक है। मैपिंग का दूसरा नाम रिलेशन होता है। मैपिंग का दूसरा नाम क्या होता है बेटा? रिलेशन होता है। ये सारी चीजें आपको अपने शॉर्ट नोट्स कॉपी में लिखनी है। यानी सर दो टाइप के सवाल आएंगे तो हम दो बीकेजी से उसको उड़ा देंगे, है सर? हाँ बेटा। अगली चीज बीकेजी वन देख लिया, बहुत अच्छे। बीकेजी टू देख लिया, बहुत अच्छे। आ जाओ finding domain of functions. Sir domain का मतलब क्या होता है? सर ये x की वैल्यूज होती हैं जिसके लिए फंक्शन क्या होता है? डिफाइंड होता है, फंक्शन नॉट डिफाइंड नहीं होता है। जैसे एग्जांपल ले लो, मैंने लिया under root of one upon x, इसको मैंने बोल दिया सर एफ एक्स। अब बताओ बेटा ये जो फंक्शन है ये कब डिफाइन होगा? जब सर इसके अंदर वाला ये जो वन बाई एक्स है वो ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होगा, है सर? हाँ। अब सर इसको आप वेवी कर्व इनइक्वालिटी से सॉल्व कर लेना तो इसका आंसर आ जाएगा x बिलोंग्स टू जीरो से इंफिनिटी, है सर? हाँ बेटा। और इसे ही बोलेंगे डोमेन। अगर आपको कैलकुलेशन में कुछ गड़बड़ लग रही है तो इस कैलकुलेशन में कोई गड़बड़ नहीं है, आपको भाई खुद से सॉल्व करना, आपका भी यही आ जाएगा, है सर? यस। अब जैसे भैया नेक्स्ट चीज आती है बीकेजी नंबर थ्री, बहुत इंपॉर्टेंट है। We can never simplify a function without finding its domain. आपको जब तक डोमेन का आंसर ना मिल जाए, बिना डोमेन निकाले आप फंक्शन को सिंप्लीफाई नहीं कर सकते हो। फॉर एग्जांपल यहां पे दिया है f x equals to one, यहां दिया है g x equal to x by x. ये दोनों भैया सेम फंक्शन नहीं है, मैं लिख दे रहा हूं these are not equal functions. ये दोनों भैया इक्वल functions नहीं है। ये करना बेटा गलत हो जाएगा कि आप एक्स एक्स को काट के डायरेक्टली वन लिख दो। नहीं भाई साहब, आपको क्या करना होता है कि सबसे पहले भाई डोमेन निकालना होता है। तो आपको पता है सर अगर जी की मैं डोमेन की बात करूं तो कोई भी नंबर ले सकते हो, पर यह जीरो नहीं हो सकता है, क्योंकि सर डिनोमिनेटर कभी जीरो नहीं हो सकता है, ठीक है, डिनोमिनेटर कभी जीरो नहीं हो सकता है। ये इसका डोमेन है। जब डोमेन निकाल लो तब परमिशन मिलती है इसको सिंप्लीफाई करने की, तब आप लिख दोगे g x equals to one. ये चीज बहुत सारे लोगों को नहीं पता होती है, परंतु ये चीज ऐसी कुछ होती है, है सर? हाँ बेटा, समझे? पहले मैंने डोमेन निकाला फिर मैंने सिंप्लीफाई किया। अगर भैया इसकी बात करूं इसके डोमेन की, तो आपको पता है यहां पे तो x है ही नहीं, तो हम लोग बोल सकते हैं x को जो पुट करना है वो पुट करो। x भैया वन पुट करो, f1 भी वन आएगा, टू पुट करो, f2 भी वन आएगा। यहां पे x को भैया जो पुट करना है वो पुट करो, आंसर हमेशा वन आएगा। तो भैया देखो इसकी डोमेन रियल नंबर्स है, इसकी डोमेन रियल नंबर है, परंतु इसमें जीरो नहीं है, इसको भाई साहब ध्यान रखना है सर। हाँ बेटा।
अब आता है भैया बाबा का ज्ञान, वो ये ज्ञान आता है कि अगर आपको किसी फंक्शन में दो से ज्यादा functions दिए हों, दो या फिर दो से ज्यादा भाई फंक्शन दिए हों, तो उसकी देखो डोमेन कैसे निकालते हैं। वो जो दो या दो से ज्यादा जो एक्सप्रेशंस दी होंगी, अभी आगे सवाल है और क्लियर होगा, उनको आपस में मल्टीप्लाई किया है या फिर ऐड किया है या फिर सब्ट्रैक्ट किया है या फिर डिवाइड किया है। अगर भैया दो या दो से ज्यादा एक्सप्रेशन को मल्टीप्लाई, ऐड, सब्ट्रैक्ट या डिवाइड किया है, जिसमें कि इन सबको मिला के एक फंक्शन बनाया गया है, तो सर हम लोगों को इंडिविजुअल डोमेन्स निकालनी होती हैं, इन सब की इंडिविजुअल डोमेन्स निकालनी होती हैं और भैया फाइनली हमें इनका इंटरसेक्शन लेना होता है। है सर? हाँ सर, कहना क्या चाहते हो? बताते हैं बेटा कि हम क्या कहना चाहते हैं। जैसे इस वाले सवाल में अगर आप गौर दोगे, आपको क्या दिया है, एफ एक्स इक्वल्स टू, देखो भैया पहला एक्सप्रेशन, दूसरा एक्सप्रेशन, तीसरा एक्सप्रेशन, यहां पे तीन एक्सप्रेशन में क्या किया गया है, सब्ट्रैक्ट और ऐड करके एक फंक्शन एफ एक्स बनाया गया है। सर कैसे निकलेगा इसका डोमेन? मैंने कहा भैया ये जो रूट के अंदर वाली चीज है वो पॉजिटिव, मतलब ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होनी चाहिए। आप इसको वेवी कर्व इनइक्वालिटी से सॉल्व कर लोगे। यहां जो रूट है सेवन माइनस एक्स, रूट के अंदर ये पॉजिटिव होना चाहिए, ये जीरो तो हो नहीं सकता वरना डिनोमिनेटर में जीरो हो जाएगा। ठीक है सर। तीसरा सर ये डिनोमिनेटर जीरो नहीं हो सकता। इन तीनों से एक्स की वैल्यूज निकालोगे और फाइनली क्या करोगे सर, आप इंटरसेक्शन लोगे, फिर इसका सर आंसर आ जाएगा। है सर? हाँ, हम functions रिवाइज कर रहे हैं, वेवी कर्व रिवाइज नहीं कर रहे हैं, इसलिए भाई साहब सिर्फ मैं यहां पे छोड़ दे रहा हूं। है सर? हाँ बेटा, होते सर? हाँ। अब आता है भैया कि लॉगरिथमिक जो functions होते हैं उनका सर हम डोमेन कैसे निकालते हैं। मैंने कहा अगर लॉग दिया है, नंबर दिया हुआ है जी एक्स, बेस दिया हुआ है एफ एक्स, तो लॉग कब डिफाइंड होता है? लॉग तब डिफाइंड होता है जब ये जो नंबर है ये पॉजिटिव हो, ये जो बेस है वो पॉजिटिव हो, लेकिन बेस सर वन के बराबर नहीं हो सकता है। और इन तीनों का क्या लेना होता है, intersection. In this way we find the domain of a logarithmic function. है सर? यस बेटा। अब आगे देखो, जैसे भैया इस वाले सवाल में आपको इसका था डोमेन निकालना, तो आपने क्या करा, मैंने कहा सर ये जो नंबर दिया है, ये पूरा का पूरा जो नंबर दिया है ये ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। उसके बाद में बेस भी सर ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, पर सर बेस की वैल्यू वन के बराबर नहीं हो सकती है। ये तीनों भाई साहब सॉल्व करके आपको इंटरसेक्शन लेना है। जैसे आप तीनों का इंटरसेक्शन लोगे तब तुम्हारा आंसर आ जाएगा। है सर? हाँ, फिर से मैं बोल दूं, मैं वेवी कर्व आपको रिवाइज नहीं करा रहा हूं, फंक्शन रिवाइज करा रहा हूं। तो भैया इसको सॉल्व कर लेना, इसको सॉल्व कर लेना, इसको सॉल्व कर लेना, तीनों का इंटरसेक्शन ले लेना। है सर? यस बेटा।
आगे आओ, कुछ भैया ज्ञान दो क्या भाई साहब कि पॉलिनोमियल functions क्या होते हैं। भैया function of the type a naught, देखो ये एक नंबर होगा two three four seven pi twenty two by seven half कुछ भी हो सकता है। ए वन एक्स की power one, A two x की power two, A three x की पावर थ्री और फाइनली क्या है सर ए एन एक्स की पावर एन। ठीक है, यहां पे सर एन क्या है, मैंने कहा सर यहां पे जो एन है वो एक होल नंबर हो सकता है, है सर यस, एन एक बेटा होल नंबर हो सकता है। इसकी सर डिग्री एन है, इसकी डिग्री क्या है, एन है, डिग्री मतलब हाईएस्ट पावर इसकी एन है। और सर जो x की पावर n का जो कोफिशिएंट होता है जो कि यहां पे an है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लीडिंग कोफिशिएंट। कुछ बेटा पॉइंट्स होते हैं इसके जो कि आपके कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी में काम आते हैं कि भैया अगर आपको कोई पॉलिनोमियल फंक्शन दिख जाए तो वो हमेशा होता है कंटिन्यूअस। इसका मतलब क्या है कि पॉलिनोमियल फंक्शन का ग्राफ कभी टूटता नहीं है। इसके बाद में सर जो दूसरी चीज आती है वो ये आती है, अब polynomial function of degree one and no constant term. कहा गया है कि अगर पॉलिनोमियल फंक्शन है जिसकी डिग्री वन है, जैसे भाई बोल दिया f x equals to a into x की पावर वन, ठीक है भाई, ए यहां पे जीरो नहीं हो सकता है, है सर हाँ। और सर कोई कांस्टेंट टर्म नहीं, मतलब यहां पे टू थ्री कुछ ऐड नहीं हो सकता है या टू थ्री को सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकता है। इस फॉर्मेट की जो चीज है इसका एक भैया स्पेशल नेम है, इसको हम बोलते हैं ऑड लीनियर फंक्शन, बस ये इसका नाम है, है सर हाँ। इसके बाद में एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो पूरे गणित में काम आता है। अगर कोई तुमको पॉलिनोमियल दिया गया है जिसकी सारी डिग्री ऑड है, उसकी रेंज चिल्ला के बोल दो रियल नंबर। रेंज मतलब कि भैया y की वैल्यूज, फंक्शन कौन कौन सी वैल्यू ले सकता है। अगर भाई साहब कोई पॉलिनोमियल की डिग्री ऑड है तो उसकी रेंज होती है आर। अगर भाई साहब वो इवन डिग्री पॉलिनोमियल है तो भैया उसकी रेंज होती है which is a subset of R. मतलब इसका कहने का क्या मतलब है कि इवन डिग्री पॉलिनोमियल की जो रेंज होती है वो आर नहीं होती है, ठीक है ना, वो भैया आर नहीं होती है, आर से छोटी होती है। अगर भैया प्रॉपर वर्ड बोलूं तो पिछली लाइन मैंने गलत बोली है, प्रॉपर लाइन ये है कि सर अगर कोई इवन डिग्री का पॉलिनोमियल है तो उसकी रेंज क्या होगी, या तो आर या तो उससे छोटी होगी, उसका सबसेट होगी। लेकिन भैया कहीं पे अगर डिग्री ऑड का पॉलिनोमियल मिल जाए तो आपको तुरंत चिल्ला देना है कि सर उसकी रेंज क्या है, आर। अभी इसकी प्रैक्टिस आगे होगी तो समझ में आया तो ठीक, नहीं आया तो और भी ठीक है सर। हाँ, एक और चीज, लीडिंग कोफिशिएंट कभी जीरो नहीं हो सकता, यह हमेशा नॉन जीरो होता है। Thank you sir. हाँ, अब देखिए भाई साहब ये आता है बीकेजी फोर, जिसपे सवाल आने की बहुत संभावना होती है कि स्पेशल केस है पॉलिनोमियल फंक्शन का। पूरे के पूरे अलजेब्रा में, पीठ सीधी मुंडी ऊपर, पूरे के पूरे अलजेब्रा में सिर्फ भैया दो ही ऐसे पॉलिनोमियल फंक्शन होते हैं जिनकी डिग्री नॉन जीरो हो। डिग्री क्या है, जीरो नहीं है, जिसकी डिग्री नॉन जीरो हो और ये फंक्शनल रूल को भाई साहब सेटिस्फाई कर रहे हो। सर ये फंक्शनल रूल क्या है? मैंने कहा f x plus f of one by x equal to f x into f of one by x, मतलब फंक्शन एफ एक्स है, फिर फंक्शन वन बाई एक्स है, फिर f x into f of one by x है। यहां एडिशन, यहां मल्टीप्लीकेशन है। हां, यहां पे सर जो एक्स है वो कभी जीरो नहीं हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, जीरो नहीं हो सकता। तो भैया इस पे सवाल आता है, पूछा जा सकता है कि सर सिर्फ दो ही फंक्शन होते हैं, सर पहला फंक्शन कौन सा होता है? मैंने कहा वन प्लस एक्स की पावर एन और दूसरा फंक्शन वन माइनस एक्स की पावर एन। सिर्फ ये दो फंक्शन ऐसे होते हैं जो ये फंक्शनल रूल सेटिस्फाई करते हैं। इसको अपने खून में बसा लो, बोलो जय बाबा की। है सर? यस। अब देखो भैया अगला फंक्शन आता है जिसका नाम है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। इसके और भी नाम है फ्लोर फंक्शन या फिर क्या बोलते हैं स्टेप फंक्शन। और भैया देसी भाषा में मैं इसको क्या बोलता हूं भैया, डब्बा फंक्शन है सर। हां बेटा, इसको हम लोग डब्बा फंक्शन भी बोलते हैं। ये भैया आता है बीकेजी फाइव, बाबा का ज्ञान फाइव। अगर भाई साहब इंटीजर का डब्बा बताना है तो आंसर होता है सेम इंटीजर है सर। हाँ, अगर भाई साहब किसी नॉन इंटीजर का डब्बा बताना है तो इसको बोलते हैं जस्ट पीछे वाला इंटीजर है सर। हाँ, अरे कहना क्या चाहते हो? हाँ बेटा रुको, बताते हैं कि हम क्या कहना चाहते हैं। हम भाई साहब ये कहना चाहते हैं जैसे किसी इंटीजर का डब्बा लेना है तो लिख दो वही इंटीजर, और किसी भैया नॉन इंटीजर का डब्बा लेना है तो उसके जस्ट पीछे वाला इंटीजर। 3.1 का डब्बा 3 होगा, 3.9 का डब्बा 4 मत लिख देना, 4 मत लिख देना, ये भी 3 होगा क्योंकि 3.9 के जस्ट पीछे वाला इंटीजर 3 होता है। है सर? हाँ, अब आता है बीकेजी सिक्स। ये भैया बहुत हेल्प करेगा, फ्लैश पैड में लिख लेना, ठीक है ना। इसको भैया इसको बोलते हैं कि कैसे जीआईएफ इक्वेशंस को सॉल्व करें। जीआईएफ इक्वेशन मतलब कि भैया डब्बा एक्स दिया होगा, फिर आपको एक्स की वैल्यू निकालनी होगी। अगर डब्बा एक्स को इंटीजर दिया है तो हमेशा एक्स की वैल्यू क्लोज आई से आई प्लस वन होता है। तुरंत इसको फ्लैश पैड में लिखो, है सर? हाँ, मुझे पता है आप ये सोच भी सकते हो, याद कर लो ये जनरल सा फॉर्मूला। तो अगर डब्बा एक्स माइनस टू दिया है, इसका मतलब सर जो आई है इसका वैल्यू है माइनस टू, तो सर एक्स बिलोंगिंग टू होगा आई से आई प्लस वन, जो कितना होगा माइनस वन, और ये हो जाएगा आंसर, है sir? Yes, this is BKG six. अब आता है भैया बीकेजी सेवन। ये, ये बोलता है कि सर जो डब्बा एक्स है वो हमेशा इंटीजर होता है, हमेशा। डब्बा एक्स की नहीं बात करो, एक्स भैया इंटीजर या नॉन इंटीजर कुछ भी हो सकता है, लेकिन डब्बा एक्स की वैल्यू हमेशा इंटीजर आती है। जैसे बोला गया डब्बा एक्स 2.3 है तो एक्स की वैल्यू बताओ, हम कहेंगे कभी ऐसा हो ही नहीं सकता, तो एक्स हो जाएगा बिलोंग टू फाइव।
ऐसा क्यों होगा? क्योंकि कभी भी डब्बा x 2.3 नहीं हो सकता। बहुत सारे लोग इसका आंसर भैया 2 दे देते हैं, गलत है बेटा ये। अगर x की वैल्यू 2 है तो सर डब्बा 2 तो 2 होना चाहिए ना, 2.3 थोड़ा थोड़ी ना होना चाहिए। तो भैया थोड़ा सा सावधान रहे, सतर्क रहे, इस पूरे डब्बा की वैल्यू 2.3 कभी भी नहीं हो सकती है। है सर? यस बेटा। नेक्स्ट में आओ। अब देखो भैया बीकेजी 8 आता है कि अगर भाई साहब डब्बा एक्स आपका greater than equal to integer है, फॉर्मेट ध्यान रखना, मैंने क्या बोला, डब्बा एक्स जो है वो greater than equal to I है। मैंने ये नहीं बोला है कि डब्बा एक्स ग्रेटर देन आई है, ये नहीं बोला है, greater than equal to I है। तो हमेशा सर यहां पे एक्स की वैल्यू क्लोज आई से इंफिनिटी होती है। फॉर्मेट एग्जैक्टली यही मांगता है। कौन सा फॉर्मेट? यही मांगता है कि डब्बा एक्स होना चाहिए greater than equal to I. जैसे सर यहां पे डब्बा एक्स दिया है greater than equal to 2, यानी कि सर यहां पे आई का वैल्यू कितना है सर 2 है, यानी सर एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी क्लोज 2 से ओपन इंफिनिटी है सर। हाँ बेटा, क्या भाई साहब मामला कूल है? मेरे ख्याल से भैया मामला एकदम कूल है। नेक्स्ट में आओ, this is BKG number 9। BKG number 9 वही पुरानी बात है कि सर डब्बा एक्स हमेशा इंटीजर होता है। अगर भाई कोई भी जीआईएफ इनइक्वालिटी दी है हमेशा उसको आप रिड्यूस कर दो डब्बा x greater than equal to I में, और फिर आंसर ये होता है। ये तीन पॉइंट देखे जाएं, ये तीन पॉइंट एक ही पॉइंट है। सर कहना क्या चाहते हो? जैसे कि ये सवाल, इसमें सिर्फ आपको दिया है डब्बा x greater than equal to 2 है सर, हाँ, जबकि आपको पता है सर फॉर्मेट क्या होता है, डब्बा x greater than equal to I, लेकिन यहां पे सिर्फ ग्रेटर देन दिया है, यानी कि पुराना फॉर्मूला काम नहीं करेगा। हमें पता है सर कौन सा फॉर्मेट लाना चाहिए, बताओ। डब्बा एक्स अगर greater than equal to I है, है सर, हाँ, अगर सर डब्बा x greater than greater than 2 है, डब्बा एक्स होता इंटीजर है, इसका मतलब क्या है सर, जो डब्बा एक्स है 2.1 तो हो नहीं सकता, तो नेक्स्ट चीज सर 3 आएगी। मतलब अगर इंटीजर ग्रेटर देन 2 है, डब्बा एक्स को इंटीजर की निगाहों से बड़े लोग देखते हैं कि डब्बा एक्स क्या है सर, डब्बा एक्स इंटीजर है, है सर, हाँ। तो भैया अगर आपको कुछ ऐसा दिख रहा है कि डब्बा एक्स ग्रेटर देन 2 है, इसका मतलब डब्बा x greater than equal to 3 है, समझे, क्योंकि इंटीजर ग्रेटर देन 2 का मतलब 3 से चालू होगा, और इसका आंसर क्या होगा सबको पता है सर, आई आ गया है 3, तो इसका आंसर होगा x belongs to close 3 से ओपन इन्फिनिटी है सर। और क्या होते सर, बिल्कुल है सर, यस। मेरे ख्याल समझ गया होगा सर, इनइक्वालिटी सॉल्व करने में क्या है, हमेशा इस वाले फॉर्म में लेके आना है। अब देखो भैया, अब तक तो हमने greater than equal to, greater than equal to I का पढ़ा। अगर मानो डब्बा x less than equal to बेटा आई आ जाए, तो इसका आंसर होता है x belonging to minus infinity से ओपन आई प्लस वन है सर। हाँ, जैसे मुन्ना यहां पे तुमको दिया है ये वाला सवाल, तो आप समझ सकते हो सर इसका आंसर कैसे लिखोगे।
मैंने कहा सर आई का वैल्यू हो गया है माइनस टू, तो आंसर हो जाएगा x belongs to minus infinity से माइनस टू प्लस वन। बहुत अच्छे, मतलब x belonging to minus infinity से माइनस वन, यही है आंसर। इतना करा डाला, लाइफ क्या होता है बेटा? झिंगा लाला है सर? हाँ बेटा, ओते सर, बिल्कुल सही बेटा। तो ये था भैया बीकेजी नंबर टेन। डोमेन की बात करें तो सर आप डब्बा एक्स में कुछ भी एक्स पुट कर सकते हो रियल नंबर में। सर रेंज क्या? जेड का मतलब इंटीजर, ये कॉम्प्लेक्स नंबर नहीं है, जेड का मतलब इंटीजर। रेंज का मतलब क्या? आंसर हमेशा इंटीजर आता है। इसका ग्राफ कुछ देखो ऐसा होता है, समझ में आ रहा होगा। ये सर स्टेप अप फंक्शन कहलाता है, समझ में आ रहा है? देखो चढ़ते जा रहे हो, डिचू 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 डिचू, ऊपर देखो चढ़ते जा रहे हो। ये भैया ग्रीन वाला जो ग्राफ है सर, ये ग्रीन वाला ग्राफ किसका है? ये ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का है, है सर? हाँ। प्रॉपर्टीज की बात करें, बहुत प्यारे प्यारे सवाल बनते हैं कि भाई साहब अगर अंदर कोई इंटीजर आ गया है डब्बा ऑफ एक्स प्लस आई, तो सर इंटीजर को बाहर निकाल सकता है। अगर कोई इंटीजर दिया है, फॉर एग्जांपल डब्बा एक्स में टू सब्ट्रैक्ट हुआ है, तो सर माइनस टू को आप बाहर निकाल सकते हो। मेरी बात क्लियर है? हाँ, प्लस से बताया, मेरा कहने का मतलब है कि अगर दिया है डब्बा ऑफ एक्स माइनस टू, आप हमेशा प्लस में सोचो तो यह आ जाएगा डब्बा ऑफ एक्स माइनस टू, तो ये हो जाएगा सर डब्बा एक्स माइनस टू है सर। हाँ, अब देखो यार एक, एक बात तुमसे और मैं करना चाहूंगा, मैं ये बेटा बात करना चाहूंगा, ऐसा हो सकता है कि आप किसी और कोचिंग के हो, ये सारी चीजें आपने ना पढ़ी हो जो जो मैं बता रहा हूं, तो भैया ऐसा भी होता है माइंड मैप से आपका हेल्प होगा कि हाँ जो चीज हमने pw में बैचेस के अंदर बेटा पढ़ाया हुआ है या फिर यहां मंजिल के अंदर जो चीजें पढ़ाई हुई हैं, तो यार आपको कोई नई चीजें पता लगेंगी कि यार ये तो हमने पढ़ा नहीं, तो भैया वो चीजें भी नोट करो और वो भी चीज पूरा तैयार करने की कोशिश करो। ठीक है भाई, आ जाओ। नेक्स्ट आता है भैया देखो ये वाला फॉर्मूला बहुत सारे लोग नहीं पढ़ते हैं कि सर जो डब्बा एक्स होता है उसकी वैल्यू इसके बराबर होती है डब्बा ऑफ एक्स बाई टू और x plus one by two, दोनों में डब्बा लगा है। ये भैया मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है जिसका देखो भैया कलर भी मैंने चेंज किया है। अगर भैया डब्बा ऑफ एक्स और भाई साहब अगर डब्बा ऑफ माइनस एक्स को आप ऐड करोगे या अगर ऐड होके जीरो हो जाता है तो सर ये कब होता है? जब एक्स क्या होगा सर? जब एक्स होगा इंटीजर है सर। हाँ, और भाई साहब जैसे एक्स नॉन इंटीजर है, समझ में आ रहा है, तो सर ये सम कितना होता है? माइनस वन। तो ये चीज भैया ध्यान रखना है कि अगर x है इंटीजर तो डब्बा x और डब्बा ऑफ माइनस एक्स कितना आता है? जीरो। और अगर x है नॉन इंटीजर तो ये सम कितना आता है? Minus one. सर इनइक्वालिटी के कुछ सवाल होते हैं, जैसे लिमिट्स में आपने पढ़े होंगे सैंडविच थ्योरम में, वहां पे इसका बेटा बहुत काम आता है कि जो डब्बा एक्स होता है वो लेस देन इक्वल टू क्या होता है? एक्स होते सर। हाँ बेटा, यहां तक मैंने तो भैया 24 मिनट में चीजें बोल दी हैं, लेकिन मुझको पता है कि आपको दिक्कत हुई होगी, थोड़ा स्लो स्लो सुन रहे होगे, कोई बात नहीं, ये Mindmap Revision है, ठीक है मेरे बच्चे। बीच में आप पॉज भी कर सकते हो और कुछ चीजों को सुन भी सकते हो, कुछ चीजों को पॉइंट फाइव एक्स में भी सुन सकते हो, क्योंकि हमें कम टाइम में पूरा रिवाइज करना है। है सर? यस बेटा।
अब भाई साहब अगली चीज आती है फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन। इसका फॉर्मूला भैया बहुत भौकाली है, ये इसका साइन है। सर जो फ्रैक्शनल पार्ट एक्स होता है वो एक्स माइनस डब्बा एक्स होता है। <coughs> अगर मैं डोमेन की बात करूं तो रियल नंबर होता है, जो पुट करना है पुट कर दो। रेंज हमेशा सर इसकी क्लोज जीरो से ओपन वन आती है। अगर मैं तुमसे बोल दूं सर फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ 2.1 तो ये आंसर आ जाएगा। देखो एक्स की वैल्यू 2.1 है तो देखो इसको सॉल्व करोगे तो आपको समझ में आ रहा है डब्बा ऑफ 2.1 2 होता है, तो सर ये आ जाएगा 0.1। फॉर्मूला लगाओ आंसर पाओ, है सर? यस। ये भाई इसकी बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। देखो भैया जो फ्रैक्शनल पार्ट होता है वो इंटीजर को अपने में समा लेता है, उसे खा जाता है। अगर fractional part of x plus integer लिखा है तो आंसर भैया फ्रैक्शनल पार्ट होता है। जैसे भाई साहब आपको दिया है fractional part of x plus two, तो आंसर भाई साहब फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स होता है। है सर? हाँ, ये नुकीले दांत हैं, ये भाई साहब टू को खा जाते हैं। इंटीजर इसका भोजन है भैया, इंटीजर को ये एकदम समा लेता है अपने में। है सर? यस बेटा। अगला आता है भैया फ्रैक्शनल इक्वेशंस, इसको कैसे सॉल्व करते हैं। अगर आपको फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स टू दिया है, पहली चीज ये आपको ध्यान देना है कि सर जो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ जो एक्स होता है ये हमेशा क्लोज जीरो से ओपन वन होता है। ठीक है भाई, अगर फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स टू आ जा रहा है, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता, तो इसका आंसर होगा एक्स बिलोंग टू फाइव। मतलब इंटीजर भैया, ये इंटीजर मतलब सॉरी, आपको भाई रेंज का हमेशा साइमल्टेनियसली साथ में भैया जिक्र करना है, दिमाग में उसे बिठा के रखना है। अगर बेटा मैं अगली चीज की बात करूं, जैसे मैंने आपसे बोला इस वाले सवाल में मैंने कहा भाई साहब फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स आपको हाफ दिया है, है सर? हाँ, तो आपको भाई साहब एक्स की वैल्यू निकालनी है। सर बताइए कैसे निकलेगी एक्स की वैल्यू? हाँ बेटा रुकिए, हम आपको बताते हैं, functions में भौकाली आपको बनाते हैं, है सर? हाँ, तो देखिए भैया क्या होता है, आपको पता है कि sir fractional part of x क्या होता है? सर ये होता है एक्स माइनस डब्बा एक्स, है सर? हाँ, इसको उधर ले जाओ तो आपको समझ में आ रहा है sir fractional part of x में जब कभी डब्बा एक्स ऐड करो तब सर ये एक्स बनता है, है सर? हाँ, तो आपको बेटा ये समझ में आया कि अगर फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स से अगर हमें एक्स का सफर बेटा तय करना है, यानी सर यहां पे बोथ साइड्स मुझे क्या करना है सर, बोथ साइड्स मेरे को ऐड करना है क्या, डब्बा एक्स, है सर? हाँ, अब देखो जैसे ऐड करोगे यहां पे आ जाएगा fractional part of x plus आ जाएगा डब्बा एक्स, यहां पे आ जाएगा हाफ प्लस डब्बा एक्स, है सर? हाँ, अब बताओ what is fractional part of x plus डब्बा एक्स, आपको समझ में आया ये एक्स है, ये आ जाएगा हाफ प्लस डब्बा एक्स। लेकिन हाँ, बहुत सारे लोग क्या करते हैं भाई, ऐसा किताबों में भी होता है, इसको भैया लोग एन एज्यूम कर लेते हैं, एन का मतलब इंटीजर होता है, तो ये हो जाएगा हाफ प्लस एन। और सर एन क्या है, मैंने कहा एन है इंटीजर है सर। हाँ, यानी सर ये आएगी एक्स की वैल्यू और यही कहलाएगा आंसर। ओके सर, यस बेटा, है सर, बिल्कुल सही बेटा, बढ़िया सर, बढ़िया बेटा।
अब आती है भैया फ्रैक्शनल इनइक्वेशंस। तो भैया इसमें भी क्या करना होता है आपको, भैया ऐड करना होता है डब्बा x in all the sides. भैया in all the side, sides का मतलब एलएचएस आरएचएस जो भी होता है वहां पे भैया आपको डब्बा एक्स भैया ऐड करना होता है, क्योंकि डब्बा x plus fractional part of x बेटा एक्स होता है, है सर? यस। अब जैसे यहां पे आओगे fractional part of x greater than half है, इसको देखते ही तुम समझ जाओ फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स जितना भी उछल ले, जितना भी उछल ले हाफ से बड़ा है, परंतु वन से तो छोटा ही रहेगा। इस चीज का भाई ध्यान देना है, ठीक है ना। Fractional part of x half से बड़ा है परंतु वन से तो छोटा ही होगा। अब देखो तीनों साइड बेटा आप डब्बा एक्स ऐड करो तो यहां आ जाएगा हाफ प्लस डब्बा एक्स, यहां आ जाएगा fractional part of x plus कितना डब्बा एक्स, और यहां आ जाएगा वन प्लस डब्बा एक्स। अब भैया देखो आपको ये समझ में आया सर ये क्या है, मैंने कहा ये एक्स है, ये एक्स है। सर what is डब्बा एक्स, मैंने कहा एन है, तो ये हो जाएगा एन प्लस हाफ, ये भी एन है तो ये हो जाएगा बेटा एन प्लस वन है सर, यस। और यही क्या कहलाएगा, यही कहलाएगा आंसर। यहां पे एन कितना होगा, डब्बा एक्स। ओते सर बिल्कुल सही बेटा है सर, बिल्कुल सही बेटा। मेरे ख्याल से आपको इन, इन इक्वेशंस फ्रैक्शनल वाली सॉल्व करना आ गया है। थोड़ा और आपको देखना है, जैसे कि ये सवाल आप भैया वीडियो को पॉज कर सकते हो और पॉज करने के बाद खुद से ट्राई कर सकते हो, फिर आंसर यहां से मैच कर सकते हो। आपको भाई साहब जो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स है वो less than equal to one by three दिया है। आपको पता है ये जितना उछल लें लेकिन greater than equal to zero तो होंगे, मतलब एक्सट्रीम वैल्यू का आपको ध्यान रखना है। अगला स्टेप क्या होता है सर, तीनों साइड डब्बा एक्स ऐड कर दो, यानी सर जीरो प्लस डब्बा एक्स यहां आ जाएगा, यहां पे fractional part of x plus डब्बा एक्स हो जाएगा, यहां पे वन बाई थ्री प्लस डब्बा एक्स हो जाएगा। What is fractional part of x plus डब्बा एक्स, ये एक्स कहलाएगा, ये एन हो जाएगा, ये भैया एक्स कहलाएगा, समझे। इसको भैया एन पुट कर देते हैं यहां पे, ठीक है ना, यहां पे इसको एक्स लिख देते हैं और इस डब्बा एक्स को एन पुट कर देते हैं। तो सर यहां पे एन को ये लिखना होगा कि सर एन क्या है, मैं कहूंगा एन एक इंटीजर है, आई भी लिख सकते हो और एन बिलोंग्स टू जेड भी लिख सकते हो। तो इन दिस वे बेटा हम लोग फ्रैक्शनल इनइक्वालिटीज को सॉल्व करते हैं, है सर, एकदम सही है सर। हाँ, डोमेन रेंज ग्राफ, डोमेन में आपको बता चुका, रेंज में आपको बता चुका। ये सर इसका क्या होता है, ग्राफ होता है। देखो जीरो से वन के बीच में है, जीरो में क्लोज है, और देखो वन पे हर जगह देखो ओपन है, एरो का मतलब ओपन होता है। देखो तोप है भैया, सारी की सारी तोप है, ये इंफिनिटी तक ऐसे ही तोप होंगी, है सर, यस बेटा, ओके सर, बिल्कुल सही बेटा। अगला आता है भैया हर्माइट आइडेंटिटी, इसे बोलते हैं बीकेजी इलेवन, ठीक है भाई। हाँ तो भैया डब्बा एक्स, डब्बा ऑफ, X plus one by n, then डब्बा x two by n, डब्बा x three by n. अगर भैया ऐड करना है डब्बा x n minus one by n, तो इसका आंसर होता है भैया डब्बा x, डब्बा एन एक्स है सर। हाँ, जैसे कि ये सवाल है, देखिए भैया सेम फॉर्मेट है, वीडियो को पॉज करो, करियर की कसम है, खुद से ट्राई करो और इसको आंसर करो। मेरे ख्याल से भैया आपने वीडियो को पॉज करके खुद से ट्राई कर लिया होगा। अब आती है मेरी बारी, है सर। हाँ, अब देखो भैया यहां पे x का वैल्यू कितना दिया है 1.2, n देखो डिनोमिनेटर में होता है तो n का वैल्यू कितना है 9। सर इसका आंसर क्या होगा? मैंने कहा सर इसका आंसर होगा डब्बा एन एक्स है सर। हाँ सर ये n कितना है? मैंने कहा 9 है। सर x कितना है? 1.2 है। सॉल्व करोगे तो यह आ जाएगा 10.8, इसका डब्बा कितना होगा 10, आंसर है 10। अगर आंसर 10 आया है तो अभी आप कमेंट करो 10, दिल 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 दिल, करियर की कसम है अगर आपका यही आंसर आया है। है सर? यस बेटा, जॉनी जॉनी यस पापा। तो भैया ये बहुत सारे लोग नए पहली बार पढ़ सकते हैं, तो इसको फ्लैश पैड में लिखो, इसको याद करो, है सर। हाँ, इसके प्रूफ की कोई जरूरत नहीं है, क्लासेस में से इसका प्रूफ करा दिया जाता है, लेकिन जब इसका बेटा प्रूफ करा दिया जाता है तो ये बता दिया जाता है कि ये सिर्फ फॉर्मूला आना चाहिए, है सर। हाँ, सिग्नम फंक्शन, तो देखो सिग्नम एक्स क्या होता है भैया, इसकी वैल्यू प्लस वन होती है जब यहां पे ये एंट्री पॉजिटिव होती है, इसकी वैल्यू जीरो होती है जब अंदर एंट्री जीरो होती है, इसकी वैल्यू माइनस वन होती है जब अंदर एंट्री नेगेटिव होती है। मतलब अगर कोई तुमसे पूछ ले what is signum of minus hundred, एकदम चिल्ला के बोल दो माइनस वन है। हाँ, क्योंकि एंट्री क्या है सर, नेगेटिव है, है सर? यस बेटा। इसका ग्राफ देख लो, डोमेन की बात करूं रियल नंबर में कुछ भी हो सकता है, रेंज की बात करूं या तो माइनस वन या तो जीरो या तो वन। ग्राफ कुछ ऐसा होता है, जीरो पे जीरो वैल्यू है, पॉजिटिव पे भैया देखो प्लस वन वैल्यू है, नेगेटिव पे देखो भैया माइनस वन वैल्यू है। ग्राफ इन्फानाइट तक ऐसे ही जाता है, ग्राफ माइनस इन्फानाइट तक ऐसे ही जाता है। ये भैया सिग्नम एक्स का ग्राफ है। अगला आता है भैया एक्सपोनेंशियल फंक्शन। तो देखो भैया एक्सपोनेंशियल फंक्शन को ए की पावर एक्स से दिखाया जाता है। यहां पे ए को परमिशन क्या होती है, ए भैया जीरो से वन ही लिया जाता है, वन नहीं लिया जाता है कभी, वन पे ओपन है। या तो भैया जीरो से वन के बीच में लिया जाता है या फिर वन से इंफिनिटी के बीच में लिया जाता है। ऐसे functions को बोलते हैं एक्सपोनेंशियल फंक्शन। जैसे ए को मैंने टू ले लिया तो टू की पावर एक्स, ए को मैंने पॉइंट फाइव ले लिया तो ये हो जाएगा पॉइंट फाइव की पावर एक्स। इसकी पावर में वेरिएबल है, है सर? यस बेटा। अब जैसे भैया यहां पे आप आओगे <coughs> डोमेन एक्स को जो पुट करना है पुट करो, ठीक है ना भैया। यहां देखो डोमेन का मतलब क्या होता है, एक्स की वैल्यू। रेंज इसकी हमेशा जीरो से इंफिनिटी के बीच में आती है। मतलब सर जो ए की पावर एक्स होता है वो हमेशा पॉजिटिव होता है, कभी जीरो भी नहीं होता है, हमेशा पॉजिटिव होता है। सर इसके ग्राफ की बात करूं सर नेक्स्ट पेज में बहुत ज्यादा अच्छे। अगर ए भैया जीरो से वन है तो देखो ये डिक्रीजिंग ग्राफ है, अगर ए ग्रेटर देन वन है तो देखो ये इंक्रीजिंग ग्राफ है, डिक्रीजिंग ग्राफ है, इंक्रीजिंग ग्राफ है।
ग्राफ हमेशा एक्स एक्सिस के ऊपर है दोनों के केस में, इसलिए भाई साहब क्या हो रहा है, इसीलिए भाई साहब ये हमेशा पॉजिटिव वैल्यू ले रहा है। है सर? यस। प्रॉपर्टीज की बात करूं, exponential functions are always positive. अभी बता चुका हूं कि सर ए की पावर x हमेशा ग्रेटर देन जीरो होता है, इक्वल टू जीरो भी नहीं होता है। अगर आपको ए की पावर x ए की पावर y के बराबर दिया है, इसका मतलब पावर सेम होनी चाहिए, है सर? हाँ बेटा। अगर ए की पावर x ए की पावर y बराबर, बराबर दिया है तो भैया एक्स वाई बराबर होना चाहिए। इनइक्वालिटी की बात करूं तो भैया अगर आपको a की पावर x ग्रेटर देन a की पावर y दिया हुआ है और भाई साहब साथ में आपको पता है कि a ग्रेटर देन वन का मामला है, मतलब इंक्रीजिंग वाला ग्राफ है, तो भैया बड़े वाले की बड़ी पावर होगी, छोटे वाले की छोटी पावर होगी। लेकिन अगर डिक्रीजिंग ग्राफ का मामला है, जब a जीरो से वन है तो बड़े वाले की छोटी पावर होगी, छोटे वाले की बड़ी पावर होगी। ये भैया बहुत ज्यादा यूज हो सकता है, चाहे मेंस हो चाहे एडवांस, तो इसको भैया जरूर अपने खून में बसा के रखें। सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, और ये भैया आजकल क्रश चल रहा है JEE Main का। क्रश मतलब समझ रहे हो, JEE Main को इससे प्यार हो गया है, इस पे बहुत सवाल आ रहे हैं, जीपी के फॉर्म में सवाल आ रहे हैं। तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी ये है, इसको भैया खून में बसा लो। Sir f of x plus y क्या होता है? F of x plus y होता है f x into f y. अगर ये दिया है, अगर आपसे बोला है f of x plus y equal to f x into f y, मतलब सर एफ एक्स क्या रहा होगा, ए की पावर x ही रहा होगा। इसको भैया याद कर लेना। अगर इसको प्रूव करना है तो इसका एलएचएस देख लो, ये लिखा है ए की पावर x प्लस वाई। अगर यहां आओगे तो एफ एक्स है ए की पावर x, ये है ए की पावर y, मतलब सर ये हो जाएगा ए की पावर x प्लस वाई। और जैसा कि आप देख पा रहे हो ये दोनों क्या है, मैंने कहा सर ये दोनों बराबर हैं, हैं सर बिल्कुल सही बेटा। वो थे सर हाँ बेटा, ठीक है। नेक्स्ट में आओ। हाँ <coughs> गला सूख गया है, ठीक है, मेरे ख्याल से तुम्हारे भी कान सूख गए होंगे, ठीक है, लगातार रिकॉर्डिंग चल रही है। आइए बेटा नेक्स्ट में method to find range. Range कैसे निकालते हैं? पहला भैया स्टैंडर्ड रेंज का यूज कर सकते हो कि fractional part of x close zero से ओपन वन है, साइन एक्स माइनस वन से वन है, दोनों में close, cos x minus one से वन होता है, कॉस एक्स माइनस इंफिनिटी से माइनस वन, वन से इंफिनिटी होता है, टेन और कॉट बहुत मस्त होते हैं, माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी लेते हैं। बस एक चीज नहीं मैंने लिखी, वो लिखी सेक एक्स। सेक एक्स भैया कॉसेक एक्स जैसी वैल्यूज लेता है, यहां पे इस पूरे की वैल्यू माइनस इंफिनिटी से माइनस वन और भाई वन से इंफिनिटी होता है। नेक्स्ट में आते हैं भैया क्वाड्रेटिक का तांडव देख लो भाई। अगर आपको कोई क्वाड्रेटिक फंक्शन दिया है a x square b x plus c, तो देखिए इसमें दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत काम आती हैं। मैंने क्वाड्रेटिक के माइंड मैप में भी बताया था कि अगर ए पॉजिटिव है तो रेंज होगा minus d by four a से इंफिनिटी, और अगर ए नेगेटिव है तो रेंज होगा माइनस इंफिनिटी से minus d by four a. है सर? यस बेटा। इसके बाद में क्या आता है भैया ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्म। यहां पे देखो भैया दोनों में एंगल सेम है, यहां पे भी एक्स है तो यहां पे भी एक्स है। अगर फंक्शन दिया है a sine x plus b <coughs> Cos x equal to f x. तो देखो रेंज होता है minus under root a square plus b square से under root a square plus b square. यहां पे भी एक चीज जरा मैं सही कर दूं, ये भाई साहब मान लेते हैं कि ये है स्मॉल ए, ये बेटा मान लेते हैं और जान लेते हैं ये है बेटा स्मॉल बी है सर। हाँ, क्या दम है, है? इतनी तेजी से रिवाइज कर पा रहे हो? अगर दम है तो जल्दी से कमेंट कर दो जुनून विद दिल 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 दिल, तुम्हें तुम्हारे करियर की कसम है, है सर। हाँ, अब आगे आइए भैया, इसके बाद में क्या, range of odd degree polynomial, जो थोड़ी देर पहले भी बताया था कि माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी होती है। अगर ऑड डिग्री का पॉलिनोमियल दिख जाए तो रेंज होती है माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी। जैसे ये सवाल है, देखो ये लीनियर है, ये भैया लीनियर पॉलिनोमियल है। सर इसकी डिग्री कितनी है? सर इसकी डिग्री ऑड है। डिग्री कितनी है सर? इसकी वन है। अगर कोई इसकी रेंज पूछे तो इसकी रेंज क्या हो जाएगी? माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी है सर। हाँ, मतलब अगर आपको कहीं पे ऑड डिग्री पॉलिनोमियल दिख जाए बिना सोचे समझे रेंज बोल सकते हो माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी। ये क्यूबिक का भैया रेंज पूछा गया है, बिना सोचे समझे आप लिख सकते हो सर इसका रेंज क्या होगा? माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी। अगर डिग्री ऑड है तो ऑड डिग्री पॉलिनोमियल की रेंज हमेशा माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी होती है। आइए भाई साहब अगला आता है बीकेजी 12, बहुत दिनों बाद आया है, देखो बाबा बीकेजी लाया है। तो भाई साहब यहां पे देखो जो रेंज है, रेंज क्या है sir? Linear one upon linear two. अगर आपको linear one upon linear two दिख जाए या फिर कांस्टेंट अपॉन लीनियर की आपको रेंज बतानी हो, है सर? हाँ, जैसे भैया ये फॉर्मेट हो, क्या sir? Ax plus b upon c x plus d. लेकिन भैया सी जीरो नहीं हो सकता है, क्योंकि सी जीरो होगा तो ये भैया गायब हो जाएगा। सी जीरो नहीं हो सकता है, सबसे इंपॉर्टेंट है यहां पे एक्स वाला टर्म नीचे प्रेजेंट होना चाहिए, तभी सर लीनियर अपॉन लीनियर बनेगा या कांस्टेंट अपॉन लीनियर बनेगा। ठीक है भाई, कांस्टेंट अपॉन लीनियर। अगर सी जीरो हो गया तो नीचे कांस्टेंट बन जाएगा, जबकि देखो नीचे लीनियर बनना चाहिए, है सर? हाँ, तो भैया इसका डोमेन क्या होता है? डोमेन होता है रियल नंबर में से माइनस डी बाई सी को हटा दो। ये बेटा आप ऐसे भी निकाल सकते हो, सिंपल सी चीज है कि सर इसका डिनोमिनेटर कभी जीरो नहीं हो सकता, मतलब सर यहां से x कभी माइनस डी बाई सी नहीं हो सकता, मतलब सर यहां पे क्या कर सकते हो, मैंने कहा सर रियल में से माइनस डी बाई सी को हटा दो। अब जैसे भैया अगली चीज की हम लोग करते हैं बात, रेंज की बात करते हैं, तो देखो भैया रेंज क्या होगा सर? रेंज ये होता है कि रियल नंबर में से ए अपॉन सी को हटा दो, समझे ना, एक्स के कोफिशिएंट्स के डिवीजन को हटा दो, ये रेंज होता है। इसको भी आप फ्लैश पेन में जरूर लिखें, इसको एक बार नहीं भी लिखें, है सर? हाँ, आइए सर सवाल कराते हैं, आपको भौकाली बनाते हैं। यहां देखो भैया इसका डोमेन और रेंज निकालना है। रेंज आपको पता है इसका रेंज क्या होता है, range of f, R f लिख सकते हैं, बिलोंगिंग टू क्या होगा, रियल नंबर्स माइनस किसको हटाना होगा, ऊपर वाले का एक्स का कोफिशिएंट और नीचे वाले का एक्स का कोफिशिएंट, मतलब सर थ्री अपॉन वन को हटाना होगा और आपको भौकाली बनाना होगा।
है सर, एकदम सही। क्या मामला कूल है? मेरे ख्याल से भाई मामला एकदम कूल है, ठीक है सर, यस बेटा। अब देखो भैया ये सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मेट है। देखो भैया बीकेजी 13 ये एज इट इज आपको अपने फ्लैश पैड में लिखना है, ठीक है भाई। इसका जो प्रूफ है क्लासेस में बताया जाता है, लेकिन प्रूफ बताने के बाद सारे के सारे मास्टर ये बोल देते हैं कि मेथड आपको याद रखना है। अगर आपको कभी भी कभी भी क्वाड्रेटिक अपॉन लीनियर फंक्शन मिल जाए, या लीनियर अपॉन क्वाड्रेटिक फंक्शन मिल जाए, या कांस्टेंट अपॉन क्वाड्रेटिक मिल जाए, या फिर क्वाड्रेटिक अपॉन क्वाड्रेटिक मिल जाए, इन चार में से कोई भी बेटा फॉर्मेट मिल जाए तो देखो इसके सवाल कैसे करते हैं। ये ऐसा हो सकता है मैं एक बार बताऊं, बहुत सारे लोग पहली बार पढ़ रहे हो, उनको समझ में ना आए, तो भैया वीडियो को पॉज करके ये सब लिखना है, इसको खून में बसाना है और अगला सवाल ट्राई कराना है। अगर भैया आपको हमेशा क्या करना है, इसमें जो गिवन एक्सप्रेशन है उसको y मान लो, जो भी एक्सप्रेशन दिए इन चारों में से कोई एक, उसको y मान लो। सेकंड स्टेप में भैया क्रॉस मल्टीप्लाई करके क्वाड्रेटिक इन x भैया फ्रेम करनी होती है, थैंक यू। उसके बाद में भैया d को ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो करना होता है, इससे y की रेंज आ जाती है, है सर? हाँ। उसके बाद में भाई साहब ये जो दो स्टेप है इनको मैं बोलता हूं एपी स्टेप, मतलब ये अग्नि परीक्षा स्टेप है, ठीक है भाई। इसका प्रूफ क्लासेस में बताया जाता है, स्टूडेंट्स को भौकाली बनाया जाता है, क्योंकि ये माइंड मैप सीरीज है, इसलिए बेटा ये याद होना चाहिए। फोर्थ और फिफ्थ स्टेप में क्या करना होता है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर को जीरो करो, ठीक है भाई। जो भी यहां पे क्वाड्रेटिक बना था उसमें एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को जीरो करो। उसके बाद में भैया चेक करो कि वाई कितना आता है, मानो वाई वाई वन आता है। फिर ये जो वाई वन आता है उसको गिवन एक्सप्रेशन, जो स्टेप नंबर वन में एक्सप्रेशन थी उसके इक्वेट करो। अगर भाई साहब x आता है तो आंसर स्टेप थ्री वाला ही है, अगर कोई x नहीं आता है तो आंसर स्टेप थ्री में से आपको ये y1 वैल्यू हटाना होता है। है सर? हाँ, इसको फ्लैश पैड में लिख दो। अगर लिख लिया भाई तो खूब सारे स्टार, खूब सारे दिल बना दो, तुम्हें तुम्हारे करियर की कसम है, तुम्हें करियर कसम है, लिखना जरूर है। है सर? हाँ, अगर पहली बार देख रहे हो तो। तो यहां जैसे ये सवाल था, find the range of linear upon quadratic, तो स्टेप नंबर वन क्या है, मैंने इसको y एज्यूम कर लिया है। स्टेप नंबर टू में देखो क्रॉस मल्टीप्लाई करके x में क्वाड्रेटिक फ्रेम कर लिया है, क्वाड्रेटिक x में है एक्स स्क्वायर, समझ लो भाई यहाँ पे a की वैल्यू कितनी है, y है, ax स्क्वायर, b की वैल्यू माइनस वन है bx, और c की वैल्यू y है, ठीक है ना, ax square bx plus c। तो भैया इसमें जैसे आप d greater than equal to zero करोगे तो one minus four y square greater than equal to zero आएगा, मतलब y आ जाएगा माइनस हाफ से हाफ, है सर? हाँ, यह भी आंसर नहीं आया है, ये मैंने सॉल्व करके ऐसे लिखा था। तीन स्टेप देखिए भैया कंप्लीट हो गए हैं, जैसे आप देख रहे हो तीन स्टेप में क्या है, find range of y, range of y आ चुका है। What is step number four? Sir यहां पे ये जो आप देख रहे हैं फोर्थ स्टेप में था कि इस क्वाड्रेटिक में एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को जीरो करो। हाँ सर, मैंने y को जीरो, मतलब y जीरो हो गया।
सर जो वैल्यू y की आती है उसे y1 बोला, बहुत अच्छे। ये हो गया है स्टेप नंबर फोर, ये बार बार लिखना पड़ सकता है। फिर आता है भैया स्टेप नंबर फाइव, क्या करना है, ये y1 की वैल्यू यहां पुट करो, y की जगह जीरो, सॉल्व किया तो एक जीरो आ गया, हाँ x कुछ आ गया तो यही आंसर है। अगर कोई x की वैल्यू नहीं आती, यहां पे फाइव होती तो ये वाली वैल्यू हमको हटानी होती। बोलो जय बाबा की, है बहुत अच्छे, ठीक है भाई। तो ये आपको दो तीन बार प्रैक्टिस करना पड़ सकता है, बहुत सारे लोग ये चीज पहली बार पढ़ रहे होंगे। अब आता है भैया इक्वल और आइडेंटिकल functions क्या होते हैं। दो फंक्शन को इक्वल या फिर आइडेंटिकल बेटा तब कहते हैं जब दोनों फंक्शन का डोमेन सेम हो, दोनों फंक्शन का रेंज सेम हो और f x equal to g x for all x in their common domain. इसका हिंदी में अर्थ होता है कि एग्जैक्टली सेम फॉर्मूला हो। है सर? हाँ। इसका मतलब लोगों को नहीं समझ में आता। इसका मतलब क्या है सर, डोमेन सेम हो, उसके बाद में क्या रेंज सेम हो और उसके बाद में क्या एग्जैक्टली सेम फॉर्मूला हो। जैसे भैया यहां पे आप पहुंचते हो f x equal to l n x square, इसकी भैया जैसे आप डोमेन निकालोगे ना तो जानते हो इसकी डोमेन आ जाएगी रियल नंबर में से जीरो को हटा दो। इसकी जब भैया डोमेन निकालोगे ना तो इसकी डोमेन क्या आ जाएगी भैया, इसकी डोमेन आ जाएगी जीरो से इंफिनिटी। देखो भैया डोमेन सेम ही नहीं है, इसकी आर है बस जीरो हटा दो, इसकी जीरो से इंफिनिटी। तो सर ये दोनों functions इक्वल नहीं है, डोमेन ही सेम नहीं है, मतलब आगे बेटा हम लोग इसको चेक करेंगे ही नहीं। आइडेंटिकल फंक्शन का मतलब क्या होता है सर, ये तीनों पॉइंट वैलिड होने चाहिए, मतलब तीनों एक साथ भैया वैलिड होने चाहिए, डोमेन सेम, रेंज सेम और साथ में फॉर्मूला सेम। अगर इनमें से कोई एक पॉइंट भी हट गया तो वो दोनों भैया सेम आइडेंटिकल फंक्शन नहीं होंगे। है सर? हाँ बेटा, होते सर? हाँ बेटा। अब आता है भैया इवन ऑड फंक्शन। सिंपल सी चीज है, जितना यहां बकवास लिखा है, अगर भाई साहब f x equal to f of minus x होना है तो भैया इसको हम बोलते हैं इवन फंक्शन है सर। हाँ, अगर भाई साहब जो f of x minus f of अगर माइनस एक्स होता है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, we call it odd function. ऊपर जो भी इंग्लिश में लिखा है उसका हिंदी में मतलब ये है, जो ऊपर लिखा है उसकी ऐसी की तैसी, ये जो लिखा है भैया ये पता होना चाहिए। ये भाई साहब सब बोलता है, लेकिन एक चीज किसी को नहीं पता होती, वो बहुत ध्यान से देखना कि सर जो एक्स होता है ना, एक्स जो इंटरवल होता है वो हमेशा सिमेट्रिक होता है, सिमेट्रिक डोमेन होती है। सर सिमेट्रिक डोमेन होने का क्या मतलब है बताते हैं भाई। ये आप तभी पता लगा सकते हो कि भैया अगर डोमेन में टू है तो माइनस टू होना चाहिए, अगर डोमेन में टू है परंतु माइनस टू नहीं है तो फिर भाई साहब आप इवन ऑड की बात ही नहीं करोगे, ठीक है ना। अगर x2 नहीं है तो माइनस टू भी नहीं होना चाहिए, तभी इवन ऑड की बात करोगे। सिमेट्रिक का मतलब यह है कि भाई साहब अगर x बराबर समथिंग डोमेन में है X बराबर अल्फा डोमेन में है तो माइनस अल्फा होना चाहिए, इसे बोलते हैं सिमेट्रिक। अगर x बराबर सेवन है तो माइनस सेवन होना चाहिए, अगर x बराबर सेवन नहीं है तो माइनस सेवन नहीं होना चाहिए। जैसे इधर आ जाओ जल्दी से, इसका एग्जाम्पल देखो। एग्जाम्पल सर, हाँ, जैसे भैया ये सवाल आपको दिया गया, बताना है कि ये इवन है कि ऑड है, है सर? हाँ, आपको दिया है f x equal to x square, ये इवन है कि ऑड है, है सर? हाँ, ये आपको बताना है। और साथ में यार मानो इसकी डोमेन आपको कुछ अपने मन से बना के दे दी गई है माइनस थ्री से थ्री। तो भैया देखो आपको ये पता है, ये देखो पता है कि सर एफ ऑफ एक्स क्या है, मैंने कहा x square. F of minus x क्या है, मैंने कहा सर माइनस एक्स का स्क्वायर। सर जो एफ ऑफ एक्स है वो sir f of minus x के बराबर है, है सर? हाँ बेटा, होते सर, बिल्कुल सही बेटा। तो आप इवन कमेंट कर सकते हो, परंतु ध्यान देना ये सिमेट्रिक डोमेन नहीं है, तो ये नाइदर इवन कहलाएगा नॉर ऑड कहलाएगा। क्यों? क्योंकि सर माइनस थ्री तो है लेकिन थ्री नहीं है, सिमेट्रिक डोमेन नहीं है। मेरे ख्याल से क्लियर होगा, अगर क्लियर है तो जल्दी बेटा आपको कमेंट कर देना है। ये देखो नई चीज है जो भैया बाबा स्टार विद दिल है सर, हाँ ये भैया ध्यान रखना है सर, हाँ बेटा ये ध्यान रखना, तुम्हें करियर की कसम है, ये कमेंट करना होगा, मतलब मैं समझ जाऊंगा कि ये चीज आपने अब पढ़ ली है, पहले आपको नहीं पता था या फिर पता था, ये आपको समझ में आ गया है। नोट आता है सर बेटा एक ही ऐसा फंक्शन है दुनिया में जो इवन भी है और ऑड भी है, वो है एफ एक्स बराबर जीरो। एफ एक्स बराबर जीरो का मतलब y बराबर जीरो, y बराबर जीरो का मतलब एक्स एक्सिस है सर। हाँ अगला आता है भैया, इसका मतलब यह है कि भैया एफ एक्स अगर इवन फंक्शन है तो अगर इसे डिफरेंशिएट करोगे तो ये ऑड फंक्शन होगा, फिर डिफरेंशिएट करोगे तो इवन फंक्शन होगा, फिर भैया डिफरेंशिएट करोगे तो ऑड फंक्शन होगा, एंड सो ऑन। इवन है डिफरेंशिएट करके ऑड, फिर डिफरेंशिएट इवन, फिर डिफरेंशिएट किया ऑड, एंड सो ऑन। अगर भैया ये ऑड फंक्शन होता, डिफरेंशिएट करते इवन, डिफरेंशिएट करते ऑड, डिफरेंशिएट करते इवन, और यही भैया चलता रहता है सर। हाँ बेटा, होते सर, बिल्कुल सही बेटा। तो ये चीज बेटा आपको पता होनी चाहिए है सर, यस बेटा। अब देखिए भैया अगली चीज आती है, इवन फंक्शन का ग्राफ वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल होता है, ऑड फंक्शन का ग्राफ ओरिजिन के अबाउट सिमेट्रिकल होता है। ये आपको पॉइंट्स याद होने चाहिए। और ओरिजिन के अबाउट सिमेट्रिकल और भैया इन अपोजिट क्वाड्रेंट होता है। इसका सर मतलब क्या है? मैंने कहा देखो भाई एक्सिस बना दी, अगर ग्राफ भैया ऑड फंक्शन है तो आधा ग्राफ इधर है तो आधा ग्राफ इधर होगा, और अगर आधा ग्राफ इधर है तो आधा ग्राफ इधर होगा। इनको हैश वालों को बोलते हैं अपोजिट क्वाड्रेंट और टिक वालों को बोलते हैं अपोजिट क्वाड्रेंट। है सर? यस बेटा।
अगला आता है भैया कि ये डिटरमाइन कैसे किया जाता है कि कोई फंक्शन वन वन है कि मैनी वन है। है सर? हाँ, वन वन का दूसरा नाम इंजेक्टिव होता है, आगे स्लाइड्स में आएगा। मैनी वन का दूसरा नाम नॉन इंजेक्टिव होता है, सर्जेक्टिव नहीं, मैनी वन का मतलब नॉन इंजेक्टिव होता है। तो भैया मेथड वन इसका होता है ग्राफिकल। ग्राफिकल क्या होता है भैया? हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट इसे बोलते हैं। है सर? हाँ, जैसे वर्टिकल लाइन टेस्ट फंक्शन बताता है, वैसे सर यहां पे क्या होता है, मैंने कहा सर यहां पे होता है हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट। सर क्या होता है हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट? कि भैया अगर आपने कोई भी आपको कर्व दिया हुआ है, जैसे ये दिया है, पता करना है कि ये वन वन है कि मैनी वन है। है सर? हाँ, ये भाई साहब एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। तो देखो भैया आपको क्या करना होगा, आपको सर कोई भी लाइन ड्रॉ करनी होगी पैरेलल टू एक्स एक्सिस। है सर? हाँ, कोई भी लाइन ड्रॉ करनी होगी पैरेलल टू एक्स एक्सिस, कोई भी लाइन भैया ड्रॉ करनी होगी पैरेलल टू एक्स एक्सिस। इसने काटा ही नहीं, इसने भी नहीं काटा, ये लो भैया इसने एक पॉइंट पे काटा। अगर कोई एक भी लाइन, हाँ जैसे भैया ये लाइन एक से ज्यादा पॉइंट पे कट कर देती है, हॉरिजॉन्टल लाइन मतलब वाई एक्सिस के परपेंडिकुलर, अगर कोई भी एक लाइन एक से ज्यादा पॉइंट पे कट कर देती है तो फंक्शन मैनी वन है। है सर? हाँ, होते सर यस। अगला आता है भैया मेथड नंबर टू, अगर कोई फंक्शन मोनोटोनिक है, मतलब या तो सिर्फ इंक्रीज करे या तो सिर्फ डिक्रीज करे पूरे डोमेन में, तो फंक्शन को भैया वन वन कहा जाता है। या तो सिर्फ इंक्रीज कर रहा है या फिर सर डिक्रीज कर रहा है, तो ऐसे फंक्शन को हम वन वन बोलते हैं। <laughs> मैनी वन मतलब इंक्रीज डिक्रीज दोनों कर रहा है, तो भैया उसे बोलते हैं मैनी वन। लेकिन हाँ, इसके लिए भैया ये कंटिन्यूअस फंक्शन होना चाहिए, ठीक है भाई। और इसके बारे में और थोड़ी बात किसमें होगी भैया, ये होगी एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स में। है सर? यस बेटा, होते सर यस। मेथड नंबर भैया थ्री आता है जिसका नाम है स्कूल मेथड। ये स्कूलों में भैया यूज कराया जाता है कि अगर आपको भैया पता करना है कि कोई फंक्शन वन वन है कि मैनी वन है, तो आपको सर एफ एक्स वन को एफ एक्स टू के बराबर करना है। बहुत अच्छे, अगर एफ एक्स वन और एफ एक्स टू बराबर करके ये ओनली पॉसिबिलिटी यही आ जाए, this is the only possibility, बस x one equal to x two आए, कोई और चीज ना आए, ना ही कुछ ऐसा दिखे। कभी कभी सॉल्व करके होता है ना कि एक आ गया एक्स वन और एक्स टू और दूसरा आ गया two x one plus x two square equal to zero, मतलब भैया सिर्फ यही दिखना चाहिए, इसके अलावा कुछ भी नहीं आना चाहिए, तो सर फंक्शन को वन वन कहते हैं। है सर, अगर ये दोनों टाइप की चीजें आ गई तो फंक्शन मैनी वन होगा। सिर्फ यही बेटा पॉसिबिलिटी अगर आती है तो फंक्शन को क्या बोलते हैं, वन वन। है सर? यस बेटा, जय हिंद जय भारत। अब देखो मेथड नंबर फोर क्या है, अगर कोई फंक्शन पीरियोडिक है या फिर इवन है, इवन फंक्शन है, या फिर कांस्टेंट फंक्शन है, या फिर पॉलिनोमियल है इवन डिग्री का, समझ लो भैया ये इवन फंक्शन है, ये पॉलिनोमियल इवन डिग्री का है, या फिर नॉन मोनोटोनिक है, तो भैया फंक्शन मैनी वन होता है। इससे देखो डायरेक्टली आप बेटा आंसर लिख सकते हो, है सर? हाँ, ये जो नीचे भैया लाइन लिखी है, बस ये बोला गया है कि जो ऑड डिग्री के जो पॉलिनोमियल्स होते हैं, जो बेटा पॉलिनोमियल्स होते हैं ऑड डिग्री के, वो वन वन भी हो सकते हैं और साथ में भाई साहब मैनी वन भी हो सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पेज है भाई साहब, इसको जरूर लिख लेना, इस पे इस पे डायरेक्ट सवाल आ सकता है, है सर? हाँ, ये वाला पॉइंट अभी आगे और क्लियर होगा। अगला आता है इनटू या ऑन टू फंक्शन। ऑन टू का भाई साहब दूसरा नाम क्या होता है? ये सर्जेक्टिव होता है। इनटू का नॉन सर्जेक्टिव होता है। अगर रेंज और कोडोमेन बराबर आ जाए तो ऑन टू, रेंज और कोडोमेन बराबर ना आए तो सर ये क्या इनटू। बहुत अच्छे, यहां पे अंग्रेजी दी है कि भैया अगर सवाल में कोडोमेन नहीं दिया है तो बाय डिफॉल्ट वो आर होता है, मतलब माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी होता है अगर नहीं दिया है तो। वन वन का नाम इंजेक्टिव होता है, फिरंगी नाम। ऑन टू का नाम सर्जेक्टिव होता है। अगर कोई फंक्शन वन वन भी है साथ में ऑन टू भी है तो उसको हम बाइजेक्टिव बोलते हैं। है सर? यस बेटा। इसके बाद भैया देखो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बाबा का ज्ञान है, बीकेजी नहीं लिखा है ये भैया गॉड बाबा का ग्रेट ज्ञान है, ये भैया गॉड ग्रेट बाबा का ज्ञान है। बहुत पुराने बाबा थे, उन्होंने भैया ये अनाउंस कर दिया था कि अगर इवन डिग्री का पॉलिनोमियल है तो उसे बोलो इनटू है, हाँ, और भैया ऑड डिग्री का पॉलिनोमियल है तो उससे बोलो ऑन टू। कैसे याद रखोगी? इवन, ई का साउंड आया, ई इनटू, अरे वाह, और ऑन टू, अरे वाह सर, हाँ। इवन डिग्री का पॉलिनोमियल मैनी वन होता है, ठीक है ना, बहुत अच्छे। यहां पे धोखा मिला है, यहां पे चेक करना पड़ता है, मैनी वन भी हो सकता है, वन वन भी हो सकता है। तो भैया देखो ये सवाल जो है भैया, जो ग्रेट गॉड बाबा थे, ग्रेट गॉड बाबा समझे ना, उन्होंने क्या बोला कि भैया अगर कोई फंक्शन इवन डिग्री का है तो इनटू है, ऑड डिग्री का है तो ऑन टू है। ये भैया ग्रेट गॉड बाबा का ज्ञान है, इस पे बहुत भौकाली सवाल बेटा डायरेक्ट हो सकते हैं अगर आपको ये ध्यान है तो, ठीक है भाई। हाँ, जैसे ये सवाल, वीडियो को पॉज करो, खुद से ट्राई करो, पूरा सवाल पढ़ लो एक बार, मेरे ख्याल से पढ़ लिया होगा। चलो भाई मेरी बारी आ गई। अगर कोई फंक्शन are से आर दिया है, एफ एक्स देखो क्या दिया है, a into a minus one, a minus two, a minus three, x cube, a minus one, a minus two, a minus three, x square, a minus two, a minus three, x, a minus three. समझ रहे हो भाई? ये देखो भैया एक्स में क्यूबिक दिया है, एक्स क्यूब के कोफिशिएंट ये है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ये है, एक्स का कोफिशिएंट ये है, और सर ये कांस्टेंट टर्म है। ए भैया जीरो से फोर दिया गया है, तो आपको बताना है, बताओ ए की कितनी वैल्यूज होंगी, इंटीग्रल मतलब इंटीजर वाली, इंटीग्रल मतलब integer values such that f x onto हो। मेरी बात क्लियर है? क्या आपने भैया सवाल को रीड कर लिया है? एक बार खुद से ट्राई कर लो, वीडियो को पॉज कर लो। मेरे ख्याल से भाई वीडियो पॉज कर लिया होगा, मेरी बारी आ गई है सर? यस बेटा। अब जरा यहां पे भैया ध्यान दीजिएगा, क्या मैंने कहा सर ए इंटीजर होना चाहिए, मैंने ए को लिया जीरो वन टू थ्री फोर। कोई पॉलिनोमियल, ये एक पॉलिनोमियल लिखा है, ऑन टू कब होता है? जब वो ऑड डिग्री का होता है, लिखा है ना, ऑन टू कब होता है? जब वो ऑड डिग्री का होता है। ए को सर मैंने जीरो जैसे पुट किया तो ये जीरो के कारण एक्स क्यूब पूरा भग गया, बहुत अच्छे।
सर ये देखना डिग्री इसकी टू आ रही है क्योंकि एक्स स्क्वायर यहाँ पे बच रहा है, मतलब सर ए जीरो नहीं हो सकता क्योंकि इवन डिग्री का पॉलिनोमियल इनटू होता है। बहुत अच्छे, ए को वन लो, ए वन के कारण ये जीरो हो गया, एक्स क्यूब भग गया, बहुत अच्छे, एक्स स्क्वायर भग गया, बहुत अच्छे, क्योंकि ए माइनस वन जीरो हो गया। पुट करके देखना, कलम चलाना। सर यहाँ पे ये बचा माइनस वन माइनस टू, आप देखोगे सर इसकी डिग्री देखो वन बची है सर, हाँ क्या सॉल्व कर लोगे, डिग्री बची वन, यानी सर ये है, सर ये ऑन टू है। क्या मेरी बात क्लियर है? ये सर ऑन टू है क्योंकि डिग्री इसकी ऑड है। ए को टू लो सर, ये जीरो हो गया, बहुत अच्छे, ये जीरो हो गया, बहुत अच्छे, ये जीरो हो गया। सर कांस्टेंट आया, कांस्टेंट का मतलब डिग्री जीरो, जीरो डिग्री का मतलब सर आप समझ गए सर ये डिग्री जीरो मतलब इवन, जीरो एक भैया इवन नंबर होता है, तो ये ऑन टू नहीं है। इवन फंक्शन क्या होता है सर, जीरो इवन नंबर होता है, लिख लो एक जगह, मुझे पता है इसमें लोगों को डाउट आ जाएगा, जीरो इवन नंबर होता है। तो सर ये क्या है, ये इनटू है। ए को थ्री लो तो सर ये जीरो, सर साथ में ये जीरो, ये जीरो, सर फिर से एफ एक्स बराबर जीरो आ गया है, जो कि एक सर कांस्टेंट फंक्शन ही है, ये फिर से सर इनटू होगा। ए को फोर लो, जैसे सर आप ए को फोर लेगा है तो देखना भैया फोर लेते ही मतलब अब क्या क्यूबिक बच जाएगा, ये जीरो नहीं हो पाएगा। मतलब सर इस बार डिग्री क्या आएगी, मैंने कहा सर इसकी डिग्री आएगी कितनी, आ, थ्री आएगी, तो ये ऑन टू फंक्शन है। मतलब सर ए की परमिसिबल वैल्यू क्या है, ए बिलोंग्स टू, सिर्फ दो ही वैल्यू ले रहा है, वन एंड फोर, कितनी वैल्यूज है, टू वैल्यूज है सर। हाँ तो ये था भैया देखा ग्रेट गॉड बाबा का ज्ञान, ये बहुत ही खतरनाक सवाल है लेकिन तुमने चुटकी बजाते ही कर लिया, ये एडवांस में आ सकता है, है सर। हाँ अगर भाई साहब ये सवाल आपको समझ में आ गया, पूरा भौकाल बन चुका है, तो आपको अभी कमेंट कर देना है, आपको आपके करियर की कसम है, ये भैया एक गॉड बाबा थे, उन लोगों ने भाई साहब ये दिया था, है तो ये है ग्रेट बाब गॉड बाबा विद अ दिल। भाई साहब बहुत भौकाली ज्ञान था, अगर भैया खुद से किया था तो आपको कमेंट करना है ग्रेट गॉड बाबा विद दो दिल। होते सर यस बेटा। Here comes the superstar function. ये फॉर्मेट भैया अपने खून में बसा लो, इस पे JEE Advanced में सवाल पक्का आएगा, पक्का आएगा, पक्का आएगा, पक्का आएगा, पक्का आएगा, बहुत बार आ चुका है। अगर ये फॉर्मेट है fx इक्वल्स टू ए की पावर x अपॉन ए की power x plus root a, यही जो नंबर है उसका रूट है। तो भाई साहब देखो इसके कुछ चीजें हैं, देखो भैया नेक्स्ट बीकेजी आता है, बीकेजी 14। इस फंक्शन में अगर आप fx ले लो और f ऑफ वन माइनस एक्स ले लो, है सर, हाँ अगर भैया fx ले लो और f ऑफ वन माइनस एक्स ले लो तो सर ये सम आता है वन। ऐसे फंक्शन में एफ हाफ की वैल्यू हाफ होती है, पुट करके निकाल सकते हो, इसको भी पुट करके निकाल सकते हो। सबसे इंपॉर्टेंट ये है जिसपे भैया सवाल आता है कि अगर फंक्शन की वैल्यू आपने वन बाई एन।
Two by n, three by n, four by n और n minus one by n. ये अगर बेटा आपने पूरा का पूरा कर दिया है सम, है सर, तो इसका आंसर आता है n minus one by two. ध्यान देना भैया, नीचे एन देखो सब में है और काउंटिंग वन से लेके एन तक नहीं जा रही, एन माइनस वन तक जा रही न्यूमरेटर में। इस पे भैया एडवांस सवाल पूछता है, बहुत बार आ चुके हैं, मोर देन वन में भी और साथ में उसमें भी। तो भैया ये है बीकेजी 14। अगर ये फ्लैश पैड में लिख लिया है क्या सुपरस्टार फंक्शन, साथ में इसकी प्रॉपर्टीज, तो भैया अभी आपको कमेंट कर देना है कि आप समझ लो करियर की कसम है भाई, ये एडवांस में आ सकता है। देखा मेंस रिवीजन सीरीज को कैसे एडवांस रिवीजन सीरीज बनाया जाता है। बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही। कमेंट करना है सुपरस्टार विद दिल, मैं समझ जाऊंगा कि आपने ये चीजें लिख ली हैं। करियर की कसम है, लिखना है इसको होते सर। हाँ, जैसे देखो भैया एडवांस 2020 का सवाल है, आपको एक फंक्शन दिया गया जीरो से वन से लेके आर तक, ठीक है भाई, ये तो ऐसे, ये तो देखो फॉर्मेलिटी होती है, है सर। हाँ, ये जो आप देख रहे हैं ये सर देखो फॉर्मेलिटी है, बहुत अच्छे। ये जो भैया फंक्शन है देखो सर, ये सुपरस्टार फंक्शन है, है सर। हाँ, this is the super star function. तो आप समझ सकते हो सर जो ए की वैल्यू कितनी फोर है, तो आप ये समझ रहे हो सर ये एफ एक्स कितना है, साफ समझ में आ रहा है, ए की पावर एक्स अपॉन ए की power x plus root of a है। देखो ए को फोर पुट करो, यही बन जाएगा, है सर। हाँ, तो देखो भैया डायरेक्टली JEE Advanced ने क्या पूछा है, देखा भैया आप चुटकी बजाते ही एडवांस का सवाल कर रहे हो, ध्यान से देखना। अगर भैया इसकी वैल्यू पूछी जाए तो सर ये क्या है, मैंने कहा सर ये तो लास्ट वाली चीज है, एन की वैल्यू कितनी है सर 40 है, f of one by n, two by n, three by n, n minus one by n. पीछे देखो बेटा, अपने नहीं, इधर नहीं, रुको कहां गया, हाँ इधर, बहुत अच्छे, ये यही तो लिखा है, आंसर आता है n minus one by two. अरे भाई साहब तुरंत पुट कर दो, इतने का आंसर है n minus one by two, forty minus one by two होते सर। हाँ, और साथ में भाई साहब आपसे क्या पूछा है, f of half, f of half इसमें क्या होता है सर, हाफ ही होता है। अब जैसे बेटा इसको आप सॉल्व कर दोगे, हैं सर, हाँ कितना आ रहा है सर, ये 19 आ रहा है, ये आंसर है। अगर भाई साहब यही आंसर आपका आ गया है, खूब सारे सितारे बना दो, खूब सारे सितारे बना दो, आपको आपके करियर का समय, अगर आपने खुद से कर लिया था। देख रहे हो एडवांस का सवाल चुटकी में बेटा आ गया, चुटकी में, समझे किसमें, चुटकी में आ गया। ये था super star function. Invertible function, अगर कोई फंक्शन भैया इन्वर्टिबल चाहिए तो सर उसे बाइजेक्टिव होना पड़ेगा, one one and on to. अगर कोई फंक्शन इन्वर्टिबल है तो सर वो one one and on to होना चाहिए, मतलब बाइजेक्टिव होना चाहिए। रिप्रेजेंटेशन क्या है कि सर अगर एफ एक्स का आपको इनवर्स निकालना है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एफ इनवर्स एक्स बोलते हैं। हाँ ये बेटा वन अपॉन एफ एक्स के बराबर नहीं होता है, ये गलती बेटा मत करना। लास्ट टाइम पे रिलेशन रिवीजन में भी यही बताया था। तो सर ये एफ एक्स क्या है बेटा, ये एफ इनवर्स एक्स के बराबर है, है सर? हाँ बेटा होते sir yes. How to find inverse, inverse निकालने का प्रोसेस है। जैसे भैया आपको दिया गया है y बराबर साइन एक्स, इसका देखो इनवर्स निकालना है, तो देखो भैया कैसे इनवर्स निकालेंगे, जो भी अंग्रेजी दी है उसका मैं हिंदी में मतलब बता रहा हूं। आप सर एक्स एंड वाई को क्या कर दो इंटरचेंज, जैसे एक्स वाई को इंटरचेंज करोगे तो एक्स इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, साइन वाई है सर, हाँ। और भाई साहब यहाँ पे जरा ध्यान दीजिए, अब सर देखिए y as a function of x लिखोगे तो y बराबर इसको क्या लिखा जाता है, आईटीएफ में पढ़ा था साइन इनवर्स x। ये सर क्या होगा, इसको हम बोलेंगे f इनवर्स x। अगर भाई साहब ये क्या दिया हुआ है, आपको दिया है fx, तो ऊपर भैया यही लिखा हुआ है, to find the inverse of function first interchange x with y in the original function, then write y in terms of x। जय बाबा की है सर। हाँ, एक भैया तरीका होता है जिसको बोलते हैं explicit function, expressible in the form y बराबर x यूनिकली। इसका हिंदी में मतलब यह है कि भैया y बराबर sin x, ठीक है ना, देखो x एक तरफ है y एक तरफ है। और एग्जांपल चाहिए, y बराबर sin x प्लस x की पावर 100, ये भी भाई एक्सप्लिसिट फॉर्म कहलाती है, जब सारे x एक तरफ और y एक तरफ, ठीक है। इंप्लिसिट फॉर्म क्या होता है सर? इंप्लिसिट फॉर्म ये होता है y can not be expressed in the form of x uniquely. इसमें भाई साहब y जो है उसे x के फॉर्म में हम लोग यूनिकली एक्सप्रेस नहीं कर सकते। जैसे भैया इसको आप y as a function of x नहीं लिख सकते हो, या x और y देखो मिक्स होके आए, इसको बोलते हैं इंप्लिसिट रिलेशन। ये बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, ज्यादा टेंशन मत लेना। लेकिन हाँ, तुम्हें लगता है तुम y as a function of x लिख सकते हो, तो भैया y एक तरफ दिखना चाहिए और दूसरी तरफ सिर्फ और सिर्फ x दिखना चाहिए, वो यहां पे नहीं हो पाएगा। तुमको लगता है तुम कर लोगे, करके देख लो, नहीं होगा, ठीक है भाई। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट डेफिनेशन याद होनी चाहिए। एक्सप्लिसिट मतलब सारे x एक तरफ y एक तरफ, इंप्लिसिट मतलब x y एक साथ, x y एक साथ, x एक तरफ नहीं हो सकता और सिर्फ y एक तरफ नहीं हो सकता है सर। हाँ, तो इसकी ज्यादा टेंशन नहीं लेनी है होते सर। हाँ, ग्राफ ऑफ अगर f इनवर्स x की बात करें तो भैया अगर आपको fx का सर ग्राफ दिया है तो आप उसका रिफ्लेक्शन ले लो y बराबर x लाइन के अबाउट, मतलब y बराबर x लाइन के अबाउट रिफ्लेक्शन लोगे तो f इनवर्स x का ग्राफ आ जाता है, है सर, यस। अब आता है भैया बीकेजी नंबर 15, बहुत इंपॉर्टेंट है, मेंस Advanced दोनों सवाल पूछते हैं कि भाई साहब अगर f a से b दिया है, बाइजेक्शन है, बाइजेक्शन मतलब ये बाइजेक्टिव फंक्शन है, मतलब इसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। तो सर इसका मतलब क्या है सर, एक फंक्शन g फिर b से a, ये इसका इनवर्स है, सही बात है। अगर f a से b है तो इनवर्स का मतलब क्या होता है, g होगा b से a। तो सर फॉग आइडेंटिटी फंक्शन होता है, गॉफ भी आइडेंटिटी फंक्शन होता है। मेरी बात क्लियर है? इसकी ऐसी की तैसी सिंपल चीज है sir, f of g x x होता है and g of f x x होता है, बस इतना ध्यान रखना है। अगर f ऑफ जी एक दूसरे के इनवर्स है तो sir f of g x x होता है और साथ में सर क्या जी ऑफ एफ एक्स भी एक्स होता है। इस पूरी अंग्रेजी का मतलब ये है। बस भैया ये ध्यान रखना है कि फॉग में, फॉग में भाई साहब जो आउटपुट होता है वो क्या होता है, ये भैया सेट बी का पार्ट होता है, सेट बी का, क्योंकि भैया एफ का रेंज क्या है भैया, बी से निकल रहा है, कोडोमेन बी है, इसलिए एफ ऑफ जी एक्स में आंसर बी सेट से आएगा। और साथ में sir g of f x में जो आंसर आएगा वो जी का भैया क्या ए है, ये भाई साहब देखिए सेट ए से आएगा, है सर, हाँ क्लियर है भाई। तो ये चीज बेटा आपको अपने खून में बसानी है, ठीक है भाई, इतना बस ध्यान रखना है, क्योंकि f of g x x होता है, जी ऑफ एफ एक्स भी एक्स होता है, ये भैया बीकेजी 15 है, है सर। हाँ, अब आता है भैया सेकंड लास्ट पार्ट, कंपोजिशन से पहले इसे बोलते हैं पीरियोडिक फंक्शन।
पीरियोडिक फंक्शन का मतलब क्या होता है? ऐसे functions जिनकी वैल्यू एक फिक्स इंटरवल के बाद रिपीट हो, जैसे कि भैया साइन एक्स, साइन एक्स क्या होता है? टू पाई के बाद अपनी वैल्यू रिपीट करता है, कॉस एक्स टू पाई के बाद रिपीट करता है, टैन एक्स पाई के बाद रिपीट करता है। ऐसे भैया सप्ताह के दिन, आज मंडे है, सात दिन बाद फिर से मंडे होगा, सात दिन बाद अगला मंडे होगा, सात दिन बाद उसके बाद वाला मंडे होगा, सात दिन बाद उसके बाद वाला मंडे होगा, सात दिन बाद उसके बाद वाला मंडे होगा, है सर? हाँ, तो ये भी पीरियोडिक है। तो भैया इसकी अंग्रेजी ये बोली गई है कि अगर कोई फंक्शन पीरियोडिक है तो आपको ध्यान रखना है सर, एफ ऑफ जो एक्स प्लस टी है वो सर एफ एक्स के बराबर होता है। यहां पे सर जो टी है, टी क्या होता है सर? टी को बोलते हैं पीरियड, है सर? हाँ, टी क्या होता है sir? T independent of x होता है, मतलब सर ये एक्स पे डिपेंडेंट नहीं होता है, it is independent of x, है सर। और साथ में सर टी क्या होता है? पॉजिटिव होता है, है सर? हाँ, ये होती है सर पीरियोडिसिटी। अगर ऐसा कोई टी एग्जिस्ट ना करे तो सर इस फंक्शन को हम लोग बोलते हैं नॉन पीरियोडिक। तो सर ऐसे फंक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं सर? नॉन पीरियोडिक बोलते हैं, अगर ऐसा कोई टी एग्जिस्ट ना करे, है सर? हाँ सर, जो स्मॉलेस्ट जो सर वैल्यू ऑफ टी होती है, जो सर सबसे छोटी वैल्यू ऑफ टी होती है, उसको बोलते हैं फंडामेंटल पीरियड, या फिर क्या बोलते हैं सर उसे? प्रिंसिपल पीरियड है। एग्जाम्पल जैसे सर सप्ताह, जैसे आज मंडे है तो चौदह दिन बाद क्या होगा? मंडे ही होगा। चौदह दिन बाद, इक्कीस दिन बाद ही मंडे होगा। अगर आज से चौदह दिन बाद देखूं मंडे है, उसके चौदह दिन बाद देखूं तब भी मंडे है, उसके चौदह दिन बाद देखूं तब भी मंडे है, तो पीरियड तो चौदह भी हुआ ना। अगर आज से इक्कीस दिन बाद देखूं मंडे है, उसके इक्कीस दिन बाद देखूं मंडे है, उसके इक्कीस दिन बाद देखूं मंडे हो, तो पीरियड इक्कीस भी हुआ। तो यार सात के पहाड़े में सात भी पीरियड है, चौदह भी पीरियड है, इक्कीस भी पीरियड है, अट्ठाईस भी पीरियड है। आज से सात दिन पहले भी मंडे था, लेकिन आपको पता है नेगेटिव लेते नहीं, क्यों? क्योंकि इसका भैया रूल लिखा है कि पीरियड कभी नेगेटिव नहीं हो सकता है, है सर? हाँ, तो भैया स्मॉलेस्ट पीरियड कौन सा है? सेवन है। तो सर इसको बोलते हैं फंडामेंटल पीरियड, या फिर क्या बोलते हैं सर? इसको बोलते हैं प्रिंसिपल पीरियड, है सर? यस बेटा, होते सर बिल्कुल सही बेटा। If the graph of a function repeat itself after a fixed interval t, then t is called the period of the function and the function is periodic. इसका मतलब क्या है कि सर ग्राफ रिपीट कर रहा है। जैसे भाई अगर मैं साइन एक्स का ग्राफ देखूं, अगर भाई साहब मैं यहां पे साइन एक्स का सर ग्राफ देखूं तो देखो साइन एक्स का ग्राफ इतना पोर्शन होता है, जो देखिए टू पाई वाला पोर्शन देखिए बेटा बार बार रिपीट करता है। ये जो टू पाई वाला जो पोर्शन है वो देखो भैया ये हमेशा ऐसे रिपीट करता है। क्या भाई साहब मामला कूल है? जो भैया ये जो टू पाई वाला पोर्शन है ये सर देखिए ऐसे बार बार रिपीट करता है।
क्लियर है भाई? ये जो भाई जो टू पाई वाला पोर्शन रिपीट हो रहा है, इसलिए देखो साइन एक्स क्या है भाई, पीरियोडिक है। क्या मेरी बात क्लियर है? यही जो इंग्लिश में लिखा उसका हिंदी में मतलब ये है। होते सर? यस। अगर भाई साहब एफ एक्स पीरियोडिक है विद पीरियड टी, अगर एफ एक्स आपने पीरियोडिक पीरियड टी से निकाला है तो sir f of x plus n t जो है वो एफ एक्स होगा। और सर एन क्या होगा? मैंने कहा सर एन एक इंटीजर होगा। एन एक क्या होगा सर? इंटीजर होगा, ठीक है ना। यहां पे एन एक इंटीजर होगा। अगर f of x plus n t f x होगा अगर पीरियड टी है। क्या मेरी बात क्लियर है? मेरे ख्याल से सबको क्लियर है। ये बेटा बहुत यूज आता है, है सर? हाँ बेटा, होते सर, बिल्कुल सही बेटा, बढ़िया सर, बहुत बढ़िया बेटा। पीरियोडिक फंक्शन की प्रॉपर्टीज, पहली प्रॉपर्टी, अगर भैया एफ एक्स का पीरियड टी है तो root f x, k into f x, k एक नंबर है, वन अपॉन एफ एक्स, ये भी सारे के सारे पीरियोडिक होंगे with the same period T. ओते जैसे y बराबर sin x का पीरियड टू पाई है तो रूट sin x का भी टू पाई होगा, और भाई टू sin x का भी क्या होगा, टू पाई होगा। है सर? यस बेटा। अगला भैया, अगर एफ एक्स भैया पीरियोडिक है पीरियड टी से तो f of x plus x, f of x plus t f x के बराबर होगा, ठीक है भाई, ये इंपॉर्टेंट है। अगर सर आप a f x plus b करोगे, मतलब सर पूरे यहां देखो एक्स में कोई गड़बड़ नहीं है, पूरे में ए से मल्टीप्लाई प्लस बी करोगे वो भी पीरियोडिक होगा विद पीरियड टी। है सर? यस बेटा। अगला, अगर भैया दो नंबर दिए हैं ए अपॉन बी और सी अपॉन डी, इनका एलसीएम कैसे लेते हैं? ऊपर वाले का एलसीएम और नीचे वाले का एचसीएफ। ये भी चीज बहुत लोग पहली बार पढ़ रहे होंगे। अगर भैया एचसीएफ की बात करूं, एचसीएफ कैसे लेते हैं? मैंने कहा ऊपर वालों का एचसीएफ, न्यूमरेटर्स का एचसीएफ और डिनोमिनेटर्स का एलसीएम। है सर? हाँ बेटा, होते सर, हाँ। तो भैया यही मैंने बोला कि एलसीएम दो नंबर का कब एग्जिस्ट करता है? तब एग्जिस्ट करता है जब उनका रेशियो एक रैशनल नंबर हो। ये भी बहुत लोग को नहीं पता होगा, पहली बार देख रहे होंगे। जैसे भाई साहब यहां पे मैं बात करूं, एलसीएम निकालना है रूट थ्री और five by seven root three, तो इनका भैया पहले रेशियो देखो, तो ये आ जाएगा root three upon five root three by seven. किसी को भी ऊपर किसी को भी नीचे रख सकते हो। तो सर ये देखो एक देखिए रैशनल नंबर आया, मतलब सर एलसीएम एग्जिस्ट करेगा, एलसीएम दोनों का एग्जिस्ट करेगा। मैं लिख दे रहा हूं एलसीएम विल एग्जिस्ट। तो एलसीएम दोनों का कैसे लेंगे? रूट थ्री को तो बाहर कर लो, रूट थ्री बाहर लोगे तो यहां बचेगा वन, मतलब one upon one, five by seven. ऊपर वाले का एलसीएम फाइव है, नीचे वाले का एचसीएफ वन है, तो सर ये आ जाएगा फाइव रूट थ्री, ठीक है भाई। And in the same way अगर इसका एलसीएम निकालना है तो ये देखो एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। रीजन क्या है? इसका रेशियो देखो two root two divided by five root three. Sir ये रैशनल नहीं है, ये एक रैशनल नंबर नहीं है, इसलिए सर इसका एलसीएम एग्जिस्ट नहीं करेगा। भाई साहब बड़ा सा चैप्टर है, ठीक है ना, टाइम लग रहा है, मैं खुद देख रहा हूं एक घंटा दस मिनट हो चुका है, तब भी मैं बेटा पूरा फास्ट रिवाइज करने का ट्राई कर रहा हूं। है सर? यस बेटा।
अगर भाई खूब सारे फंक्शन ऐड हुए हैं या फिर सब्ट्रैक्ट हुए हैं, मैंने सिर्फ एडिशन दिखाया है, यहां सब्ट्रैक्ट हो सकते हैं, खूब सारे फंक्शन मल्टीप्लाई हुए हैं या डिवाइड हुए हैं, या फिर खूब सारे फंक्शन कुछ मल्टीप्लाई कुछ ऐड कुछ डिवाइड, कैसे भी बॉडमास के थ्रू रिलेटेड है। तो भैया अगर इसका कंबाइंड पीरियड निकालना है, खूब सारे फंक्शन का मल्टीप्लीकेशन डिवीजन एडिशन सब्ट्रैक्शन एक साथ दिया है, तो भैया अगर एलसीएम एग्जिस्ट कर रहा है, एलसीएम कब एग्जिस्ट करेगा? जब इनके पीरियड का रेशियो क्या होगा, रैशनल नंबर होगा। तो भैया इसका जो ये तब भैया ये पीरियोडिक होगा। मेरे बात क्लियर है कि भैया अगर इसका एलसीएम एग्जिस्ट कर रहा है तब ये बेटा पीरियोडिक होगा, और अगर बेटा इसका एलसीएम एग्जिस्ट नहीं कर रहा है तो ये नॉन पीरियोडिक होगा। सिंपल सी चीज है, है सर? हाँ, यहां पे मल्टीप्लाई भी है और डिवाइड भी है सब में, और सेम यहां मल्टीप्लाई और डिवाइड है सब में, है सर? हाँ, मल्टीप्लाई और डिवाइड है सब में होते सर, एकदम सही बेटा। अगर भाई साहब इसके पीरियड की बात हो f of x plus b, तो भैया ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है कि सर इसका पीरियड क्या होता है, t अपॉन मॉड ए होता है। ये गिवन होगा कि सर जो एफ एक्स है उसका पीरियड क्या है, t है। अगर ये भैया गिवन है तो f of x plus b का पीरियड क्या होगा भाई, t अपॉन मॉड ए होगा। है सर? यस बेटा, होते सर बिल्कुल सही। इसके बाद भाई साहब ये आता है कि जो sin x है, cos x है, cosec x है, sec x है, ये सारे पीरियोडिक होते हैं with the fundamental period 2 pi, ठीक है। और भैया ये जो है ये गलत लिखा है, cos x नहीं होना चाहिए। अगर भाई साहब यहां पे ये tan x है और ये cot x है, ये पीरियोडिक है विद फंडामेंटल पीरियड पाई, ये भी भाई साहब याद होना चाहिए, मेरे ख्याल से सबको याद होगा। अगर भैया खूब सारे फंक्शन का कॉम्पोजिशन ले लिया है, इसको बोलते हैं कॉम्पोजिशन, मतलब कॉम्पोजिट ऑफ functions. एक फंक्शन fx था, उसको f में डाला, f1 में डाला, फिर उसको f2 में डाला, फिर उसको f3 में डाला, और यही करते करते फाइनली भैया एक, एक भैया बिल्कुल पिताजी फंक्शन लगा दिया fn। तो भैया ये अगर सबसे जो अंदर वाला फंक्शन है, सबसे जो अंदर वाला फंक्शन है, अगर उसका भैया पीरियड आपको t दिया है तो ओवरऑल का पीरियड भी क्या होगा, t होगा। ये प्रॉपर्टी होती है, मतलब जितना कॉम्पोजिशन लगाना है लगा लो, जो करना है भाई साहब वो कर लो, जो सबसे अंदर वाला फंक्शन होगा, जो उसका पीरियड होगा वही होगा। फॉर एग्जाम्पल इसका भी एग्जाम्पल अगर आपको देखना है, जैसे भाई साहब एफ एक्स मैंने ले लिया e की power x, sir g x मैंने ले लिया साइन ऑफ एक्स है सर। हाँ, अब भाई साहब अगर मैं आपसे बोलूं कि सर आपको एफ ऑफ जी एक्स देखना है तो देखो एफ ऑफ जी एक्स होगा e की पावर साइन एक्स, ठीक है भाई। अब अगर इसका पीरियड निकालना होता तो देखो जी एक्स जो अंदर वाले का पीरियड कितना है, आपको पता है सर इसका पीरियड 2 पाई है, क्योंकि जी एक्स का पीरियड 2 पाई है, यानी कि सर ओवरऑल का पीरियड भी क्या होगा सर, 2 पाई होगा, ये इसका मतलब है, है सर, बिल्कुल सही बेटा, होते सर, हाँ मजा आ गया बेटा, बलिया सर एकदम बलिया बेटा।
ठीक है भाई। हाँ, अगला आता है भैया, अगर साइन की पावर एन कर दी, कॉस की पावर एन कर दी, सेक की पावर एन कर दी, या फिर भाई साहब कॉसेक की पावर एन कर दी, अगर भैया पावर इवन है तो फंडामेंटल पीरियड पाई होता है। अगर भाई साहब पावर इसकी ऑड है तो सर फंडामेंटल पीरियड 2 पाई होता है। है सर? हाँ बेटा। अगला आता है भाई, अगर आपने टैन और कॉट की पावर करी है तो हमेशा फंडामेंटल पीरियड पाई रहता है, चाहे इवन हो चाहे ऑड हो, जो करना हो करो, इसका हमेशा फंडामेंटल पीरियड पाई होता है। अगला आता है भैया कंपोजिट फंक्शन। ठीक है भाई, कंपोजिट फंक्शन ये होता है, जैसे मैंने लिख दिया एफ ऑफ जी एक्स, फंक्शन के अंदर फंक्शन है, या फिर क्या बोल दिया भाई साहब जी ऑफ एफ एक्स है सर। हाँ बेटा, इसे बोलते हैं कॉम्पोजिशन फंक्शन है सर, बिल्कुल सही। अब जैसे भैया अगला देखो, भौकाली अंग्रेजी दी है, अगर एक फंक्शन एफ है ए से बी डिफाइन, दूसरा फंक्शन भैया जी है बी से सी डिफाइन, बी से सी गलत लिखा है, सी से डी डिफाइन है सर, ये दो फंक्शन है। तो सर गॉफ क्या होता है, तो ध्यान से देखिए भैया, देखो जी ऑफ एफ एक्स का मतलब क्या है, ध्यान से देना भैया, जी ऑफ एफ एक्स का मतलब क्या है। यहां पे सर जो एक्स जाएगा, क्योंकि ये एफ के अंदर जा रहा है, तो सर ये सेट ए से जाएगा, बहुत अच्छे। उसके बाद में क्या है सर, इसका जो आंसर निकलेगा, क्योंकि ये एफ का आंसर है तो ये भैया सेट बी से आएगा, है सर। हाँ, अब सर देखो जी का डोमेन सी सेट है, इसका मतलब क्या है सर, ये जो बी है वो सी का पार्ट होना चाहिए, तभी तो जी डिफाइन होगा, सी के बाहर की वैल्यू थोड़ी ना आ सकती है। तो मैं बोलूंगा sir B is a subset of C, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, B is a subset of C है सर। हाँ बेटा, मेरे ख्याल से जिसने पढ़ा होगा उसके तुरंत ये याद आ गया होगा। तो भैया ये जो बी है, बी सर किसका सबसेट है, B is a subset of C, वो भैया सी का सबसेट है, और सी देखो जी का डोमेन है, और इसका भैया जो फाइनल आंसर आएगा वो भाई साहब सेट डी से आएगा, क्योंकि सर जी का आंसर किससे आता है, डी से आता है। क्या मेरी बात क्लियर है? तो भैया ये है जी ऑफ एफ एक्स, बस इतना ही सोचना है, इसका अंग्रेजी में हिंदी मतलब ये है, है सर। हाँ, यही बोला गया है, for composite g of f to be defined the range of f, range of f जो है, जो भैया एफ की जो रेंज निकली है, जो एफ की रेंज निकली है भैया, एफ की रेंज क्या निकली है, सेट बी से निकली है। जो एफ की वैल्यू है वो जी के डोमेन में होनी चाहिए, जो एफ की रेंज, जो एफ की वैल्यू आई है वो जी के डोमेन का सबसेट होनी चाहिए। वही चीज मैंने लिखा है, is a subset of the domain of G. होते सर? हाँ बेटा। अगली चीज आती है जो कि भैया लास्ट चीज है, ये टेबल है, ये है बेटा लास्ट बीकेजी, बीकेजी 16। अगर दो फंक्शन एफ ऑफ एफ और जी दिए हुए हैं, जैसा आप यहां पे देख रहे हो, अगर सर देखो जैसे आप हेड टेल हेड टेल नहीं खेलते बचपन में, head and tail, head head tail tail, head tail head tail है, तो वैसे ही लिखा है देखो, even even odd odd, even odd even odd, वही लिखा है, इवन इवन ऑड ऑड, ठीक है। ये ई थोड़ा अजीब सा लिखा है, लेकिन ये लिखा भैया इवन ही है, even even odd odd, even odd even odd.
एडिशन सब्ट्रैक्शन, ठीक है भाई, ये आप निकाल सकते हो, ये आप निकाल सकते हो, याद करना याद कर लो भाई साहब। क्या हम तभी इवन जब दोनों इवन तब हम इवन, जब दोनों ऑड तब हम ऑड, अदरवाइज नीनो। आप चाहो तो ऐसे याद भी कर सकते हो, इसके देखो गाने बनाए हैं। जब आप एडिशन या सब्ट्रैक्शन करोगे, हम तभी इवन, ये ई का मतलब इवन है, ये ई और ये ई सेम है, बस प्रिंटिंग और टाइपिंग का मिस्टेक हो गया है। जब दोनों ई तब हम ई, जब दोनों ओ तब हम ओ, अदरवाइज नीनो गाना। अगर सर ये मल्टीप्लीकेशन है, ये आप निकाल भी सकते हो, इसको देखो आप भैया कैसे याद कर सकते हो, ठीक है भैया, इसको आप ऐसे याद कर सकते हो, ईओई डिवीजन में ईओई, क्या ईओई, ईओई, और fog F of G X. तो भैया इसको आप ऐसे याद कर सकते हो, हम तभी ओ जब दोनों ओ, ओ का मतलब ऑड, हम तभी ओ जब दोनों ओ, जब दोनों ओ है सर, हाँ हम तभी ओ जब दोनों। तो ये भैया टेबल याद है तो बहुत भौकाली ज्यादा भैया, बहुत भौकाली प्रश्न आप कर लोगे मेरे ख्याल से, आपने देखो याद कर लिया है, ठीक है ना। वैसे सही बताऊं, ये सब जानते हो मैंने किसके लिए पढ़ाया, only for this last thing. ये सब आप सवालों में निकाल लोगे, एडिशन सब्ट्रैक्शन ये सब करने की कोई जरूरत नहीं है, सवालों में आप निकाल लोगे। फिर भी याद करना है तो भैया याद कर लो। एडिशन सब्ट्रैक्शन में क्या होता है, जब दोनों सेम हम वही, ई ई का ई, ओ ओ का ओ, अदरवाइज नीनो, या ई ओ ई, ई ओ ई, ई ओ ई, हम तभी हो जब दोनों ओ, अदरवाइज इवन। तो भैया ये आपको याद है तो भैया सब कुछ गजब है, है सर? यस बेटा, ओते सर, बिल्कुल सही बेटा। तो भैया thank you very much, thank you very much. ये खत्म होता है माइंड मैप, बहुत लंबा चैप्टर है, functions पढ़ाने में पूरा बेसिक्स Advanced तक 19 से 20 लेक्चर लग जाते हैं दो-दो घंटे के, अगर प्रॉपर पढ़ाया जाए क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ का इंक्लूडिंग द वेवी कर, 20 लेक्चर मतलब 40 घंटे लग जाते हैं। पर आप लोग अच्छा परफॉर्म कर रहे हो तो भाई साहब इसीलिए देखो 1 घंटे 20 मिनट में हम लोगों ने पूरा का पूरा फंक्शन रिवाइज कर लिया है भाई, और ये एक बहुत बड़ी बात है। अब बेटा एक देखो मैं दिल की बात कहूंगा, दिल की बात यह है, ये एंड टाइम है। आपने देखा होगा शुरू शुरू में बहुत बच्चे एक्साइटेड रहते हैं, माइंड मैप बहुत अच्छे से देखा, धीरे धीरे माइंड मैप में भी उन लोगों ने ब्लॉक, ब्लॉक नहीं क्या बोलते हैं, बैकलॉग बनाना स्टार्ट कर दिया। हर साल यही होता है, जब कोई सीरीज की शुरुआत होती है तो लोग बहुत एक्साइटमेंट से भाई साहब देख रहे होते हैं, जोश बहुत अच्छा होता है, धीरे धीरे ठंडा पड़ जाता है। अगर आप आज तक टिके हो तो अगले लेक्चर पे आपका बैकलॉग हो सकता है। माइंड मैप सीरीज रोज अगर 1 से 1.5 घंटे देख लेते हो ना, इसमें आपने क्लास 11 12 दोनों का रिवाइज किया है, आपका बहुत फायदा होगा। धीरे धीरे जनता कटने लगेगी, ध्यान रखना। 8 लाख लोग इनिशियली JEE Main के लिए अपीयर करते हैं, ठीक है। उसके बाद JEE Advanced डेढ़ से दो से ढाई लाख तक स्टूडेंट दे पाते हैं। और उसके बाद आईआईटी के अंदर सिर्फ चौदह पंद्रह हजार रैंक आती हैं, लेकिन सात से आठ हजार बच्चे ही अंदर तक जा पाते हैं। जब पंद्रह लाख बच्चे, सॉरी, जब आठ लाख बच्चे इनिशियली बैठे थे तो आईआईटी के अंदर कितने बच्चे गए? सात से आठ हजार बच्चे गए। रेशियो कम है ना। वो रेशियो इतना कैसे घट जाता है? क्योंकि धीरे धीरे बच्चा क्विट कर जाता है। आपको भाई साहब हार नहीं माननी है, आपको करियर की कसम है। जितनी चीज मैंने पढ़ाई है उन सबको शॉर्ट नोट कॉपी में, अपने फ्लैश पैड वाली कॉपी में लिखो, ठीक है भाई। और लिखने के बाद अपने खून में बसा लो, जैसे सारी चीज बेटा खून में बसा लो। आपको आपके करियर की कसम है। अब यार मैं मेहनत कर रहा है तो एक कमेंट तो मैं मांगेगा नहीं यार, ठीक है। मैंने एक घंटे बीस मिनट लगातार बोला हुआ है, ठीक है ना, लगातार बोला है। इसमें मुझे पता है कुछ लोग को नहीं समझ में आएगा क्योंकि बहुत सारी चीज उन्होंने पहली बार पढ़ी होंगी। मैं चाहता चीजों को ईजी बना सकता था, सिर्फ JEE Main करा सकता था। मैंने JEE Main, JEE Advanced की चीजें क्यों कराई? क्योंकि मुझे यकीन है कि यहां एक बच्चा तो सुन रहा होगा ना, एक बच्चा तो अपना पूरा दे रहा होगा ना। उस एक बच्चे के लिए मैंने सारी चीज कराई है, एक एक चीज कराया है। जो जो हम पेड बैच में कराते हैं वो वो हम मंजिल में भी कराते हैं और वो सारा हम माइंड मैप में भी कराते हैं। जबकि याद है जब मैंने अनाउंसमेंट करी थी माइंड मैप सीरीज की, याद है, तो मैंने कहा था आधे घंटे में सब कुछ कराएंगे। मैं भी यही सोच के जाता है, जब मैं यहाँ रिकॉर्डिंग रूम में आता है तो घर वालों से कह के आता है बहुत अगर अर्जेंट हो तो मेरा दरवाजा यहाँ पे ठोक देना, अदरवाइज प्लीज मुझे एक साथ बोलने देना, कोई कट नहीं, कुछ नहीं। मैं खुद कोशिश करता हूं कि हाफ एन आवर में मैं चीजें रिवाइज करा दूं, लेकिन फिर भी एक घंटा बीस मिनट लग जाता है। क्यों? क्योंकि हमारे अंदर एक जुनून है कि हमसे जो बच्चा पढ़ के जाए उसके साथ धोखा ना हो, उसे टफ लगेगा वो सोच के हम कुछ नहीं पढ़ाते। हमें ये नहीं करना है कि हम पूरी चीजें आपको इजी पढ़ाते हैं जिसमें तुम्हें समझ में आ जाए। क्यों यार इजी क्यों पढ़ाएं? जो जो हम पेड बैच में पढ़ाते हैं वो वो हम मंजिल में पढ़ाते हैं। विश्वास ना हो मंजिल 2.0 देख लो। और जो जो भाई साहब हमने अपने पेड बैच में कराया वो सारा यहां पे रिवाइज कराया। यहां पे क्या नहीं है, सारे जो क्वेश्चंस कराते हैं वो नहीं है, लेकिन फिर भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहां पे हैं। तो भाई साहब मैं आपको यही बोलना चाहूंगा, अगर आपको आईआईटीएन बनना है तो आपने एक जिम्मेदारी ली है अपने कंधों पर कि चाहे कुछ भी हो जाए तुम हार नहीं मानोगे। आईआईटीएन की एक क्वालिटी होती है, नेवर गिव अप, हमेशा फाइट मारती है वो आईआईटीएन या मारता है। तो भाई अगर तुम आज क्विट कर जाते हो, इसमें कुछ चीजें ऐसी होंगी जो कि आपने अपने बैचेस में शायद ना पढ़ी हो। भाई साहब ढूंढने से भगवान भी मिलता है। जो चीजें नहीं लगी हैं ढूंढो, कहीं से नोट्स का जुगाड़ करो, ढूंढो, आपको कहीं ना कहीं ये सारी चीजें मिल ही जाएंगी, ठीक है। तब तक के लिए जय बाबा की। सारा लेक्चर नोट्स शॉर्ट नोट्स में लिख दिया है, ठीक है ना। सारा मतलब जो जो टफ था या फिर जो जो मैंने बीकेजीज दिए लिख लिया है। तो भैया आपको करियर की कसम है, I am sorry मैं ये कसम दे रहा हूं, आपको कमेंट करना है जे आर एस दिल दिल JEE Advanced rank holder.
जितनी चीज यहाँ रिवाइज कराई है JEE Main के लिए तो इनफ ही है और JEE Advanced के लिए भी भैया पूरी है। थोड़ी प्रैक्टिस आपको पीरियोडिक फंक्शन में करनी पड़ सकती है। हाँ ऑब्वियसली सिर्फ यहाँ थ्योरी बता के पीरियोडिक में कोई मास्टरी हासिल नहीं करता, सवाल करना पड़ सकता है। ठीक है, जय बाबा की। I love you all and I mean this sentence. Tata, bye bye.